हेलो स्टूडेंट्स, मैं रवि रंजन आप लोगों का स्वागत करता हूं Magnet Brains Hindi में, जो आपको प्रोवाइड करता है छठी से बारहवीं कक्षा तक के सभी विषयों के कंप्लीट वीडियो कोर्स, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और ऐसा नहीं कि भाई एक चैप्टर है दो चैप्टर आपको फ्री करवाया जाए और कहा जाए भाई बाकियों के लिए सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा, कोई सा चार्ज पे करना पड़ेगा, तब जाके आपको वीडियोस मिलेगी। तो भाई ऐसा यहाँ कुछ नहीं है, यहाँ आपको मिलने वाला है best quality content, complete content, और इसके लिए आपको कोई चार्ज भी नहीं पे करना। भाई ये तो बहुत अच्छी बात है। चलो भाई इसी बात के साथ करते हैं आज के सेशन को स्टार्ट। तो आज हम पढ़ने वाले हैं त्रिभुज चैप्टर, जो कि कक्षा नौवीं का पार्ट सात है, और इसके हम स्टार्ट करने वाला आज most important question. जैसा कि आप लोगों को पता है, इससे पहले त्रिभुज में, त्रिभुज चैप्टर में हमने क्या-क्या चीज़ें पढ़ रखी है। तो सबसे पहले हमने त्रिभुज चैप्टर के पूरे कॉन्सेप्ट को समझा था, एक कॉन्सेप्ट वीडियो बनाई थी, इसमें पूरे कॉन्सेप्ट को समझा था हमने। उसके बाद हमने इसके ncert के पूरा सॉल्यूशन किया था, जिसके हम, अंदर हमने इसके उदाहरण और इसके प्रश्नावली और परिमेय को भी बेहतरीन तरीके से समझा था, ठीक है। उसके बाद हमने इसके, इस पर एक वन शॉट रिवीजन, मतलब एक पूरे चैप्टर का कंप्लीट रिवीजन भी कंप्लीट करवा दिया है। उसके बाद हमने इसके एमसीक्यूज की पूरी सीरीज को भी खत्म कर दिया है। और आज फाइनली हम लेके आए हैं किसका most important question, यानी आज हम वो क्वेश्चन करवाने वाले हैं जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और मोस्टली आपके एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। मतलब अगर आपने इस most important question की सीरीज को कंप्लीटली देख लिया तब समझ लीजिए ये चैप्टर आपके लिए बिल्कुल फिनिश हो जाएगा, और उसके बाद इस चैप्टर से कोई भी मार्क्स कटने के कोई चांस ही नहीं बचेंगे। ओके, तो बस करना आपको ये है कि आखिर तक देखिए और, और इसको समझिए और इसकी प्रैक्टिस कीजिए, और प्रैक्टिस करते हुए हर चीज़ें कहते हैं बिल्कुल एक्सपर्ट तरीके से आपके माइंड में सेट हो जाएगी, और फिर नंबर कटने के कोई चांस ही नहीं। ओके, तो करते हैं सेशन को स्टार्ट और देखते हैं भाई चैप्टर में क्या-क्या चीजें हैं। ओके, तो पहले क्वेश्चन पे आते हैं। तो यहां पर हमारे पास जो पहला क्वेश्चन है, पहले क्वेश्चन हम देख रहे हैं भाई एक त्रिभुज के कोण, क्या कोण दे रखे हैं हमें, चार अनुपात पांच अनुपात छह के अनुपात में है, तीनों कोणों के माप ज्ञात कीजिए। अब देखो चैप्टर में से कुछ क्वेश्चंस इजी वाले आते हैं, कुछ मॉडरेट मतलब थोड़े से डिफिकल्ट, और फिर मोस्ट डिफिकल्ट क्वेश्चन आते हैं। भाई चैप्टर में जो आपके एग्जाम में किसी भी चैप्टर से जो क्वेश्चन बनते हैं वो तीन टाइप के होते हैं, या बहुत ईजी होंगे, या थोड़े से मुश्किल, या बहुत मुश्किल होंगे, तो ये होगा। तो यहाँ पर हम आपको ईजीएस्ट से लेकर मॉडरेट से लेकर और जो भी डिफिकल्ट वाले हैं सब टाइप के क्वेश्चंस करवाएंगे। ओके, तो ऐसा नहीं कि आप देखो भाई बहुत इजी क्वेश्चन है तो सर तो इजी इजी करवा रहे हैं, नो, इजी के साथ हर चीज होगी, बस आखिर तक बने रहिए, हर चीज समझ में आएगी आपको। ओके, चलो भाई यहां पर जैसा कि प्रश्न पहले में कहा हुआ है कि त्रिभुज के कोण जो है वो चार अनुपात पांच अनुपात छह में है, तो तीनों कोणों के माप ज्ञात करने हैं। तो इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले एक त्रिभुज बनाते हैं। तो भाई मैंने बनाया यहां पर एक त्रिभुज, एक मिनट, ये त्रिभुज बना दिया हमने।
इसको लिखा मैंने ए और लिखा बी और लिखा सी। जैसा कि क्वेश्चन में कहा गया त्रिभुज के कोण जो है वो चार अनुपात पांच अनुपात छह में है। जब भी कभी आपको अनुपात में दिया रहे, इसके कोण जो है वो अनुपात में दिया रहे, तो उसको मान लो एक्स। और एक्स कैसे मानोगे, तो भाई एक कोण को जैसा कि इसने कहा है चार, मतलब चार एक्स लिया, दूसरे को कहा है पांच तो इसको पांच एक्स लिया, और तीसरे को कहा है छह तो हमने इसको छह एक्स ले लिया। डन। चलो भाई ये चीज कर दिया। इसके हल में लिखते हैं, तो हल में आते हैं <coughs> त्रिभुज ए बी सी में, ठीक है, त्रिभुज ए बी सी में जैसा कि इसने चार अनुपात पांच अनुपात छह देखा था, तो हम लिख देंगे कोण ए जो है उसको मान लिया हमने चार एक्स मान लेंगे, कोण बी जो है उसको मान लिया पांच एक्स, तथा कोण सी जो है उसको मान लेंगे छह एक्स। भाई ये तीन चीजें हो गई हमारे पास, चार एक्स, पांच एक्स और छह एक्स, ये तीन चीजें हमारे पास आ चुकी है। डन। और जैसा कि हमें पता है त्रिभुज के अंदर तीनों कोणों का योग कितना होता है, कोण ए प्लस कोण बी प्लस कोण सी, भाई तीनों कोण, तीनों कोणों का योग कितना होगा, तो ये 180 डिग्री होगा होगा। भाई यही होता है भाई त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री का होता है। तो इसको हम यहाँ पर रीजन में लिख देंगे क्या, भाई रीजन में मैंने यहाँ पर लिख दिया है त्रिभुज के तीनों <coughs> कोणों का योग। भाई ये मैंने लिख दिया कि भाई 180 होता है। चलो भाई बहुत बढ़िया। अब क्या करते हैं, ए का जो मान है, बी का जो मान है, सी का जो मान है वो यहाँ रख देते हैं, और रखते ही हम देखेंगे क्या आ गया। तो यहाँ पर हमने देखा भाई ए का मान है चार एक्स, तो यहाँ रखा चार एक्स। चलो भाई ठीक है। बी का मान दे रखा है पांच एक्स, तो लिखा पांच एक्स, और सी का मान है छह एक्स, तो लिखा छह एक्स, और ये मिलके आ गया 180 डिग्री। चलो भाई बहुत बढ़िया, 180 डिग्री आ गया। अब मैं इसको अगर जोड़ता हूं तीनों को तो क्या होगा, छह चार दस पांच पंद्रह, यानी ये आ रहा है पंद्रह एक्स। भाई पंद्रह एक्स बराबर में 180 डिग्री आ गया। ठीक है, अगर मैं एक्स का मान निकालता हूं तो यह आएगा कितना, 180 बटे में पंद्रह आएगा। ठीक है, अब इसको अगर मैं यहाँ पर काटता हूं तो कितने पे गया, पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, मतलब बारह पे कटेगा ये। इसको मैंने काटा तो ये बारह पे कट गया, और यहाँ से मैं देख पा रहा हूँ भाई एक्स का मान कितना आ गया, तो भाई ये बारह डिग्री आ गया। भाई एक्स का मान बारह डिग्री आ गया। <coughs> चलो भाई ठीक है, एक्स का मान बारह डिग्री आ गया। अब हमें फाइनली क्या निकालना था, क्या एक्स निकालना था, तो नो, हमें निकालना था तीनों कोणों के माप ज्ञात करने थे। और तीनों कोणों को हमने क्या माना हुआ है भाई, ए है चार एक्स, बी है पांच एक्स और सी है छह एक्स। तो इस अनुसार कोण ए कितने का आएगा, भाई कोण ए की बात करें तो जैसा लिखा है चार एक्स, तो मैंने भी लिखा चार एक्स, और इसका मतलब हो गया चार गुने में बारह, क्योंकि हमें पता है एक्स का मान बारह है। <clears throat> तो यहां पर लिख सकते हैं हम <coughs> सॉरी एंगल ए बराबर हो जाएगा बारह चौक अड़तालीस एक्स हो जाएगा, अड़तालीस डिग्री हो जाएगा भाई, ये चीज आ गया, डन। चलो ठीक है, उसके बाद हम बात करते हैं कोण बी की। बी हमने हमें दिया हुआ है पाँच एक्स, तो हमने लिखा भाई पाँच एक्स, ठीक है। इसको लिखेंगे पाँच गुने में एक्स यानी बारह लिखेंगे तो बारह पंचे साठ, यानी हम इसको लिख सकते हैं साठ डिग्री लिख देते हैं, यानी कोण बी जो हो गया वो साठ डिग्री आ गया। चलो ये भी डन हो गया, ठीक है। जैसा कि हमने देखा भाई ए को यहाँ पर बॉक्स में डाला, बी को यहाँ पर बॉक्स में डाला, ए और बी निकल गया, डन। उसके बाद हम आते हैं भाई कोण सी पे। हम देख सकते हैं भाई कोण सी का मान, तो सी कितना आएगा, तो सी की बात कहें तो सी हमें दे रखा है छः एक्स, तो छः एक्स लिखते हैं, तो यहाँ पर हमने लिखा छः एक्स, और छः एक्स की बात करें तो यह आ गया छः गुने में बारह, और बारह छः बहत्तर होता है तो इसको लिखा हुआ है बहत्तर डिग्री। <coughs> यहां से हम देख पा रहे हैं भाई सी जो है, सी बहत्तर डिग्री का, बी साठ डिग्री का, ए जो है ए ए ए अड़तालीस डिग्री का। तीनों कोण हमने ज्ञात कर लिया और यही हमें ज्ञात करना था, जैसे कि लिखा है तीनों कोणों का माप ज्ञात करना है और माप हमने ज्ञात कर लिया, डन। तो इससे आपको अब समझ में आ गया होगा और अब आपको ध्यान में भी रखना है, जब भी कभी कोण अनुपात में लिखे रहे तो उस अनुपात को आप एक्स में कन्वर्ट करो, ठीक है। और उसके बाद आपको पता ही है तीनों कोणों का योग 180 होता है, तो तीनों को जोड़ के 180 किया और तीनों को जो एक्स में रखा हुआ था उनको जोड़कर एक्स का मान निकाला और एक्स के मान को तीनों में रख के हमने तीनों कोणों के कोण भी निकाल दिए, ठीक है। तो ये क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होता है और इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर और देखते हैं भाई अलग नेक्स्ट टाइप कैसा है, जो कि आपके लिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलो भाई देखते हैं। हाँ जी, अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ दे रखा है त्रिभुज ए बी सी में यदि दो ए बराबर में तीन बी बराबर में छः सी ए, ये है। चलो भाई ये चीज़ें मान लिया मैंने, तो भाई यहाँ पर मैंने त्रिभुज लिखा है बनाया, इसमें लिख दिया भाई ए बी सी, ठीक है, ये आ गया। क्वेश्चन में हमें दे रखा है क्या क्या चीज़ें दे रखी है भाई, इसको हम प्रॉपर तरीके से करते हैं भाई क्या दिया हुआ है। <coughs> भाई दिया है भाई क्या चीज़ दे रखा है, तो भाई दो ए बराबर में तीन बी बराबर में छः सी, ये दे रखा है, ठीक है। और हमें ज्ञात क्या करना है, तो ज्ञात की कंडीशन में आए तो ज्ञात करना है, तो यहां पर हम देखेंगे भाई ज्ञात करना में तो ए बी तथा सी ज्ञात करो, ज्ञात करना है, ठीक है भाई, ये चीज हमें ज्ञात करना है। अब इसके आते हैं हल में, भाई कैसे ज्ञात होगा उसको देखते हैं।
तो ये हल की बात करें तो यहाँ पर क्या है, ये क्या अनुपात में दे रखा है कि ए बी सी को हम दो अनुपात तीन अनुपात छः लिख दें, क्या ऐसा है? तो भाई याद रखना ऐसा कभी नहीं लिख सकते, क्योंकि ये अनुपात में नहीं दे रखा आपको कि आप इसको अनुपात में लिख दो भाई कि भाई दो अनुपात तीन अनुपात छः लिख दो, नो, ऐसा नहीं किया जा सकता। तो भाई क्या होगा फिर, तो क्या होगा, तो यहाँ पर हम क्या करते हैं कि हमने यहाँ पर लिखेंगे, ये जब भी इस तरह की कंडीशन देखें ना तीनों कोण बराबर में आ जाए तो जो सबसे बड़ा वाला कोण है ना उसको एक्स मान लो, ठीक है भाई। यहाँ मानते हैं भाई, माना <coughs> माना कोण सी बराबर में एक्स मान लिया, ठीक है। अब इसमें देखेंगे भाई, जैसे कि हमें पता है भाई दो ए, जैसे लिखेंगे तब भाई दो ए किसके बराबर था, तो दो ए छः सी के बराबर था, छः सी के बराबर था यानी कि छः एक्स लिखोगे, और यहाँ से कोण ए कितना आएगा, तो इसको लिख सकते हो भाई छः एक्स बटे में दो आएगा, और दो से हमने इसको काट दिया तो ये कितना आ गया, तीन आ गया, यानी कोण ए जो आ गया वो तीन एक्स आ गया, ठीक है, ये आ गया। उसके बाद नेक्स्ट इसी में देखते हैं भाई इन दोनों को बराबर करेंगे तो <coughs> तीन बी बराबर में कोण सी लिख दिया छः सी, मतलब कि छः एक्स होगा। यहां से कोण बी निकाला जाए तो क्या आएगा, तो ये आ जाएगा आपके पास छः एक्स बटे में तीन आएगा, और तीन दूनी छः कट गया, यानी कोण बी की बात करें तो ये दो एक्स आ गया, ठीक है भाई। यहां से देख लो सी है एक्स, ए है तीन एक्स और बी है दो एक्स, ये आ गया, यानी मैं यहां लिख सकता हूं सी को माना एक्स, <coughs> बी है दो एक्स, ए है तीन एक्स, भाई ये आ गया, ठीक है। अब इसने क्या कहा है, तो ए बी सी का मान ज्ञात करना। फिलहाल तो तीनों चीजें एक्स में आ गई, अब तीनों का मान कैसे ज्ञात करेंगे, तो यहां पर हम लिखेंगे भाई कोण ए प्लस कोण बी प्लस कोण सी, इन तीनों का मान कितना आएगा, तो 180 डिग्री आएगा, ठीक है भाई। तीनों का कोण 180 डिग्री आ जाएगा, और इसको हम लिखेंगे क्या भाई, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग, भाई त्रिभुज के तीनों कोणों का योग हमारा 180 आ गया है। डन, चलो भाई ठीक है। अब इसमें देखेंगे ए बी सी का मान कितना है, तो भाई जैसे कि आप देख पा रहे हो ए तीन एक्स है, बी दो एक्स और ए एक्स है, मतलब यहां लिखा भाई तीन एक्स, एक मिनट, तीन एक्स प्लस में दो एक्स प्लस में एक्स बराबर में 180 डिग्री आ गया। चलो भाई ये चीज आ गया। तीनों को अगर मैं जोड़ता हूं तो कितना आएगा, तो छह एक्स, तो छह एक्स लिखा, बराबर में 180 डिग्री आ गया। भाई एक्स निकालेंगे तो कितना होगा, तो 180 बटे में छः आएगा, <coughs> ये कट गया छः तिया अठारह, मतलब तीस आ रहा है, यानी यहां से हम देख सकते हैं एक्स का मान आ गया तीस डिग्री, एक्स का मान तीस डिग्री आ गया। और भाई एक्स तीस डिग्री आ गया तो इस अनुसार अब तीनों कोण हमें ज्ञात करने हैं, तो तीनों कोण निकाल लेते हैं। तो भाई तीनों कोण निकालेंगे तो क्या कह सकते हैं भाई यहाँ पे, तो यहाँ पर हम कह सकते हैं भाई हम्म, कोण ए जो हमारे पास है कोण ए, वो क्या था हमारे पास कोण ए? भाई कोण ए तीन एक्स है, तो हमने लिखा भाई ये तीन एक्स है, ठीक है। और एक्स का मान हमने तीस निकाला हुआ है, तो ये कितना आ गया भाई नब्बे डिग्री आ गया, यानी हम कह सकते हैं कोण ए जो आ गया वो नब्बे डिग्री आ गया। चलो भाई बहुत बढ़िया। उसके बाद बात करें कोण बी की, तो ये कितना है भाई, ये दो एक्स है, जैसे कि हम देख पा रहे हैं यहाँ पर कोण बी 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 कहाँ लिखा है, ये रहा दो एक्स आ गया, ठीक है। और बी दो एक्स का आ गया तो भाई इसको भी लिख सकते हैं दो गुने में तीस लिख सकते हैं, ठीक है, दो गुने में तीस लिखते हैं, जैसे कि हमने देखा एक्स का मान तीस है तो तीस लिख देंगे। तो हमने यहाँ पर लिख दिया भाई ये आ गया साठ डिग्री, यानी कोण बी जो आ गया वो साठ डिग्री आ गया। और कोण सी जो है उसको हमने एक्स माना हुआ था, भाई यहाँ पर तक कोण सी को एक्स माना हुआ था, डन। तो इस एक्स को क्या लिख सकते हैं, तो भाई एक्स हमारा तीस डिग्री आया तो तीस डिग्री आ जाएगा, यानी हम यहाँ पर देख सकते हैं कि तीनों कोण हमारे ज्ञात हो चुके हैं, ए बी सी तीनों निकल चुके हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो और इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ये क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होता है। इसमें हमने देख लिया इसके, इसके तीनों कोण कैसे निकाले हमने। ओके, तो एक चीज़ याद रखना, जब भी इस तरह से तीनों इक्वल में हो तो बड़े वाले को एक्स मानो और उसको दोनों से कंपेयर करो, अपने आप ए और बी आ जाएंगे दोनों एक्स में। और उसके बाद तीनों को जोड़ा वो तो एक सौ अस्सी आएगा ही, और एक्स का मान निकाल के अब तीनों में रख के आप तीनों कोण ज्ञात कर सकते हो। डन। तो ये भी एक most important question है, ये भी आपके एग्जाम में पूछ ही लिया जाता है मोस्टली, तो भाई ये भी क्वेश्चन आपको आना चाहिए। डन। तो आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया है और इसके बाद दूसरे का भी स्क्रीनशॉट ले लिया है। मैं इसको इरेज करता हूं और आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाँ जी, अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर क्या चीजें हैं, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं भाई त्रिभुज ए बी सी में ए माइनस बी तो तैंतीस है, जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखा भाई ये त्रिभुज है, ये लिखा भाई ए बी सी, ठीक है। इसने कहा है कोण ए माइनस कोण बी तो तैंतीस का है। चलो भाई ये चीज दे रखा है, जो जो दिया है उसको लिख लेते हैं पहले। <coughs> दिया है भाई कोण ए माइनस में कोण बी, इसको ऐसे ना लिखकर कोण ए माइनस कोण बी बराबर में तैंतीस डिग्री दे रखा है, और दूसरा कोण बी माइनस कोण सी ये अट्ठारह डिग्री दे रखा है। भाई इतनी बात हमें दे रखी है, डन। उसके बाद दे रखा है त्रिभुज के कोण ज्ञात करने, मतलब सारे कोण हमें ज्ञात करने और इस तरीके का कुछ दे रखा है हमें, कैसे निकलेगा तो भाई देखते हैं भाई कैसे निकलेगा। तो इसमें पहले तो लिखते हैं भाई क्या ज्ञात करना है। <coughs> भाई ज्ञात करने की बात करें तो यहाँ पर हमें त्रिभुज के, के कोण ज्ञात करने, मतलब कोण ए ज्ञात करना है, कोण बी ज्ञात करना है और कोण सी ज्ञात करना है। भाई ये तीनों चीजें ज्ञात करनी है। चलो भाई कर लेते हैं ज्ञात, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसके बाद आते हैं भाई ज्ञात के बाद आते हैं हल पे।
ठीक है, हल की बात करें तो हल में जब आते हैं तो यहां पर क्या होगा, तो हल की बात करें तो हमें पता है त्रिभुज ए बी सी में भाई क्या चीज पता है इसमें, तो इसमें तीनों कोणों का योग होता है 180, ये होता है। तो भाई ये लिखते हैं पहले कि भाई कोण ए प्लस कोण बी प्लस कोण सी बराबर में 180 डिग्री होता है। और इसका रीजन क्या आएगा, तो रीजन आएगा त्रिभुज के तीनों कोणों का योग। ठीक है, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 आ गया, डन। चलो भाई ठीक है, पहली बात तो कंफर्म हो गई। उसके बाद क्या करें, तो उसके बाद हम देखेंगे भाई इन दोनों को जो दिए हुए थे हमारे पास, इन दोनों समीकरण को लिखता हूं पहले मैं। तो पहले मैंने लिखा भाई कोण ए माइनस में कोण बी बराबर में 33 डिग्री दे रखा है, ठीक है, और कोण बी, एक मिनट, अभी क्या करते हैं यहाँ से ए का मान निकाल लेते हैं, पहले ए का मान निकाल लेते हैं। ए का मान निकाला तो क्या आएगा हमारे पास, तो ये आएगा 33, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हाँ ठीक है, ए का मान आ गया 33 प्लस में कोण बी आएगा, भाई यही आएगा। भाई ए का मान मैं इससे निकालूंगा जो कि ये दिया हुआ था, इसमें रीजन भी लिखेंगे हम क्या कि भाई ये आया कहाँ से, तो दिया है, ठीक है, दिया है कि कंडीशन से आया था, यहां से ए का मान निकाल तो ये आ गया, ठीक है भाई, इसको हमने डाल दिया समीकरण एक, ठीक है। उसके बाद जैसा कि हमें दे रखा है ये बी माइनस सी, कोण बी माइनस सी बराबर में कितना दे रखा है, तो 18 डिग्री, ठीक है भाई, 18 डिग्री दे रखा है। यहां से हम सी का सी अलग निकालेंगे, सी का मान निकालेंगे, सी का मान निकालेंगे तो क्या आएगा, तो भाई मैंने इस सी को उठा के इधर लेके आया तो कोण बी आएगा और 18 को उस साइड लेके जाएंगे तो भाई माइनस अट्ठारह डिग्री बराबर में सी आ रहा है, ठीक है। ये भाई सी को उठा के उधर लाए तो प्लस का हो गया, 18 को इधर लाए तो माइनस का हो गया, सी का मान ये आ गया, इसको मैंने लिख दिया समीकरण दो, ठीक है। और इसमें भी यहां पर हम लिखेंगे क्या कि भाई ये भी आया है कहां से, तो दिया है था, भाई ये भी चीज तो दे रखी थी, दिए हुए से आया है, ठीक है। अब क्या करते हैं भाई, ए का मान और सी का मान उठाकर हम समीकरण किसमें रखेंगे, इसमें रखते हैं, और इसका नाम चलो इसको एक मानते हैं, ये एक आएगा हमारे पास, ये वाला समीकरण एक मानते हैं, अरे पतला कैसे हो गया, हाँ ये एक हो गया, ये दो हो गया और ये तीन हो गया, भाई तीन समीकरण थी। अब क्या करते हैं हम समीकरण दो और तीन से ए और सी का मान हम एक में रखते हैं, ठीक है। तो यहां पर हम क्या करते हैं, समीकरण दो तथा तीन से ए सॉरी बी, बी तथा सी का मान, क्या किसका मान निकाल रहे हैं हम यहां से, ए तथा सी का मान से ए तथा कोण सी, कोण ए तथा कोण सी का मान समीकरण <coughs> एक में रखने पर भाई क्या क्या हमने हमने यहां पर ये क्या भाई, यहां समीकरण दो से ए का मान और समीकरण तीन से सी का मान उठाकर समीकरण एक में रखा हमने, ठीक है। तो भाई रखते हैं, देखते हैं क्या आता है। तो इसमें ए की जगह क्या रखेंगे, ए की जगह रखेंगे तैंतीस प्लस में बी। तो भाई इस ए की जगह लिखा मैंने तैंतीस प्लस में बी रख दिया, ठीक है, प्लस में, एक मिनट, इसको क्या करते हैं नेक्स्ट पेज पे ले लेते हैं। ए की जगह लिखेंगे तैंतीस प्लस बी, तो यहाँ पर हमने लिख दिया है तैंतीस प्लस में बी लिखा, ठीक है, प्लस में भाई ए की जगह हमने तैंतीस प्लस बी लिखा और बी की जगह बी ही रहने देते हैं, तो भाई बी की जगह बी रहने दिया हमने, ठीक है। प्लस में सी की जगह जो सी है, सी का मान ये रखना था तो बी माइनस अट्ठारह रखना, तो रखा हमने यहाँ पे, भाई ये आ गया बी माइनस में अट्ठारह और तीनों का योग 180 था वो रख दिया हमने, जैसे कि आप देख सकते हो इन तीनों को जोड़ के बराबर 180 तो वो रख दिया हमने, ठीक है। अब ये आ गया, अब इसमें देखते हैं भाई बी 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 तीनों बी हैं, तीनों बी को जोड़ दिया तो ये कितना आएगा भाई तीन बी आएगा, ठीक है। अब तैंतीस में से अट्ठारह गया, कितना बचेगा, तो भाई ये बचेगा कितना, तो पंद्रह बचेगा, प्लस का पंद्रह, तो यहाँ पर लिखा प्लस का पंद्रह बराबर में 180 डिग्री, ठीक है। अब यहाँ पर तीन बी तो ठीक है, इस पंद्रह को उठा के इस साइड भेजेंगे तो 180 माइनस में पंद्रह डिग्री आएगा। चलो भाई ठीक है, ये आ गया। अब 180 में से पंद्रह गया तो एक सौ पैंसठ बचेगा, ठीक है, और ये कोण बी है और ये नीचे आएगा तीन। अब इसको करते हैं भाग, अब भाग करेंगे तो क्या होगा, तीन पच्चे पंद्रह, तीन पच्चे पंद्रह, यानी ये तो आ रहा है पचपन डिग्री। भाई इसको हमने काटा तो ये पचपन पे कट रहा है, ठीक है। तो भाई कोण बी आ गया पचपन डिग्री का। क्या हमें कोण बी ज्ञात करना था, तो हमें कोण बी तो ज्ञात करना था, सी और ए ये भी हमें ज्ञात करना था, भाई दोनों ज्ञात करने थे। तो यहाँ पर देखते हैं भाई कैसे कैसे क्या भाई, यहाँ से हमने बी का मान तो पचपन निकाला, इस बी को अगर समीकरण दो में रखते हैं तो ए निकल जाएगा। तो हम यहाँ पर रखेंगे क्या भाई, बी का मान, कोण बी का मान समीकरण, बी का मान समीकरण किसमें रखेंगे भाई, बी का मान समीकरण दो में रखने पर, दो में रखने पर, ठीक है भाई, बी का मान समीकरण दो में रखा गया। तो बी का मान जैसे ही समीकरण दो में रखेंगे तो बी का मान हम रखेंगे इसमें, तो इसमें ये आगे ए बराबर में, ए बराबर में तैंतीस प्लस में बी, बी कितना है पचपन, ये आ गया। इसको जैसे ही जोड़ता हूं तो कितना आ रहा है, तो पाँच तीन आठ, पाँच तीन आठ, मतलब ये अट्ठासी डिग्री आ रहा है। यानी हमने यहाँ से देख लिया कोण ए का मान जो आ गया वो अट्ठासी डिग्री आ गया। चलो भाई ठीक है, ये आ गया। उसके बाद हम क्या करते हैं, तो भाई इसमें हम देखेंगे भाई कोण बी का मान, कोण बी का मान समीकरण तीन में रखने पर, ठीक है भाई, कोण बी का मान समीकरण तीन में रखा जाएगा। अब तीन में रखेंगे तो क्या होगा, तो भाई यहाँ पर देखा भाई समीकरण तीन हमारे पास ये है, इसमें बी का मान रखेंगे, बी का मान कितना है तैंतीस, तो बी का मान तैंतीस है भाई, कितना था हमारा बी का मान पचपन है, पचपन है बी का मान, तो पचपन रखेंगे तो पचपन माइनस में अट्ठारह बराबर में कोण सी था, ये रखा हमने। इसको भाई पचपन में से अट्ठारह गया तो कितना बचेगा भाई, पचपन में अट्ठारह गया तो, तो ये बचेगा भाई पैंतीस सैंतीस, सैंतीस बच जाएगा। तो सैंतीस की बात करते हैं, सैंतीस डिग्री आ गया, यानी कि कोण सी जो आ गया वो सैंतीस डिग्री आ चुका है। ठीक है, कोण सी सैंतीस डिग्री आ चुका है। डन। तो ये क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होता है, जैसे कि हमने देखा ए बी सी तीनों हमने ज्ञात कर लिया। ओके चलो भाई, <coughs> तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और उसके बाद मैं कहूँ तो भाई इसका यहाँ पर से ये भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होता है। और ये बताऊँ, ये भी एक most important question है जिसमें आपने देखा दो अलग अलग डिफरेंस दे रखे थे, इससे हमने कैसे इन तीनों कोणों को ज्ञात किया। ओके चलो भाई, इसका स्क्रीनशॉट तो आपने ले लिया, मैं इसको इरेज करता हूँ, फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओके चलो भाई, <coughs> ओके तो आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो अगला प्रश्न हमारे पास क्या है, तो प्रश्न नंबर चार है और इसमें हम देख पा रहे हैं भाई क्या, भाई त्रिभुज एबीसी में कोण एबीसी और बीसीए का समद्विभाजक के समद्विभाजक ओ पर प्रतिच्छेद करते हैं। यानी क्या कहना चाहता है कि भाई ये एक त्रिभुज है, पहले मैं त्रिभुज बनाता हूं यहाँ पे, फिर देखते हैं। ये हमने यहाँ पर बनाया त्रिभुज एबीसी, ये लिख दिया भाई ए बी और सी। अब कह रहा है क्वेश्चन में कि कोण एबीसी और बीसी के समद्विभाजक जो हैं वो ओ पर प्रतिच्छेद कर रहे हैं। तो भाई एबीसी मतलब इस कोण का समद्विभाजक, भाई समद्विभाजक मतलब मैं ऐसे खींचूंगा, ठीक है। और उसके बाद क्या भाई सी का समद्विभाजक मतलब बीसी का है ना, तो भाई बीसीए का समद्विभाजक मतलब इसका समद्विभाजक ये यहां से आ रहा है ऐसे, ठीक है। यानी समद्विभाजक का मतलब क्या हो रहा है, तो समद्विभाजक का मतलब ये हो रहा है कि भाई ये कोण जो है वो इस कोण के बराबर है, यानी अगर ये x का है तो ये भी x का होगा। और इधर की बात करें ये कोण भी इसके बराबर है, यानी ये y का है तो ये भी y का होगा। ओके चलो भाई बहुत बढ़िया। और ये हमें दे रखा है O बिंदु, जैसा कि कहा है भाई O बिंदु पर प्रतिच्छेद कर रहा है, ठीक है। अब देखो इसमें सिद्ध करना है कि BOC मतलब ये वाला जो कोण है, ये जो BOC है वो 90 प्लस में A के आधे के बराबर है, एक बटे दो A लिखा है ना, A के आधे के बराबर है। भाई ये चीज सिद्ध करनी है हमें। चलो लिखते हैं सबसे पहले क्या क्या चीज दिया हुआ है। तो पहले लिखा हमने दिया है, ठीक है, दिया है कि कंडीशन में यहां पर आते हैं तो यहां पर हम लिख सकते हैं क्या, यहां पर हम लिख सकते हैं भाई कौन दे रखा है, सॉरी त्रिभुज ए बी सी में, ए बी सी में दे रखा है, इन दोनों के समद्विभाजक हैं, यानी ये दोनों बराबर हैं, ये दे रखा है तो इनको बराबर लिखते हैं। तो लिखा मैंने क्या, तो लिखा भाई कोण ओ बी सी जो है ये बराबर होगा कोण ओ बी ए के, भाई यही होगा। ओ बी सी जो है यानी ये एक्स जो है वो ओ बी ए के बराबर, इस एक्स के बराबर है, ये क्वेश्चन में दे रखा है। और इसको हमने एक्स माना है तो इसको हम एक्स लिख लेते हैं, चलो ठीक है। उसके बाद क्या है भाई, भाई कोण ओ सी बी ये बराबर होगा कोण ओ सी ए के, और इसको माना वाई। भाई ये चीज एक्स हो गई और ये चीज वाई हो गई, ये हमने मान लिया है, चलो ठीक है। और उसके बाद क्वेश्चन में हमें और कुछ दे रखा है तो और कुछ नहीं दे रखा, फिलहाल हमें सीधे सिद्ध करना है। और सिद्ध में लिखते हैं क्या सिद्ध करना है, तो लिखा मैंने सिद्ध करना है, सिद्ध करना है, ठीक है भाई। सिद्ध करना है कि कंडीशन में आते हैं तो यहां हमें लिखा हुआ है कोण BOC जो है, BOC मतलब ये जो बीच वाला कोण है BOC, ये बराबर है किसके, तो 90 प्लस में एक बटे दो कोण ए के बराबर है। भाई ये चीज क्या रखा है, ओके चलो भाई ठीक है। अब आते हैं इसके सिद्ध पे, कैसे सिद्ध होगा ये। सिद्ध की बात करें तो यहां पर हम लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं भाई, तो यहां पर हम लिख सकते हैं भाई सिद्ध में त्रिभुज हमारे पास जो है, ये त्रिभुज हमें दे रखा है, इस त्रिभुज के तीनों कोणों का योग क्या होगा, यानी कि मैं लिखता हूं पहले त्रिभुज एबीसी में, इसमें लिखा तो कोण ए प्लस में, भाई देखो क्या हो रहा है, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 होता है, होता है बिल्कुल। तो भाई a प्लस दो एक्स प्लस दो वाई बराबर कितना होगा, तो 180। A प्लस दो एक्स प्लस दो वाई बराबर में 180 होगा, ठीक है भाई 180 होगा। और इसका रीजन क्या होगा, तो इसका रीजन हमारा होगा भाई त्रिभुज के, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग, तीनों कोणों का योग, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग हो गया, डन। तो ये हमने लिख दिया। अब यहां से हम क्या देख सकते हैं, तो यहां से हम देख सकते हैं भाई दो एक्स प्लस दो वाई बराबर एक सौ अस्सी है, तो मैंने यही लिखा, दो इसमें से कॉमन ले लिया, एक्स प्लस वाई आ गया और बराबर में लिख दिया भाई एक सौ अस्सी, और इस एक को उठा के इस साइड ले जाएंगे भाई, कोण ए आ गया। इस दो को जब मैं नीचे लेके जाऊंगा तो क्या आएगा, तो यहां पे हम लिख सकते हैं एक्स प्लस में वाई बराबर आ रहा है एक सौ अस्सी बटे दो आएगा और माइनस में कोण ए बटे दो आएगा, भाई ये आ रहा है। इसको हमने काटा तो ये नब्बे आ गया और ये हम देख पा रहे हैं भाई एक्स प्लस वाई जो है ये आ गया नब्बे माइनस में ए बटे दो। क्या यही निकालना था हमें? तो भाई बिल्कुल नहीं, एक्स प्लस वाई तो हमें नहीं निकालना था, हमें निकालना है ये वाला ओ निकालना है, ठीक है, हमें ये ओ निकालना है, लेकिन हमारे पास ये कुछ आया है क्या भाई, एक्स प्लस वाई बराबर नब्बे माइनस में कोण ए बटे दो, इसको थोड़ा सही से लिख देता हूँ, कोण ए <coughs> बटे दो। चलो भाई बहुत बढ़िया। अब इसके बाद क्या है भाई, इसके बाद की बात करें तो ये तो हमने मान लिया समीकरण एक, ठीक है। अब आते हैं त्रिभुज दूसरा वाला कौन सा भाई, त्रिभुज BOC में, ठीक है भाई। इसमें हम कह सकते हैं कोण BOC प्लस में x प्लस में y बराबर में 180 डिग्री होगा। चलो भाई ये चीज होगा, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, यहां से x प्लस वाई निकालते हैं। x प्लस वाई यहां से निकाला तो कितना आएगा, 180 माइनस में कोण BOC आएगा।
ठीक है भाई, ये आ गया x प्लस वाई यहाँ आ गया, बी ओ सी को उठा के दूसरी तरफ भेज देंगे, डन। तो ये आ गई हमारे पास समीकरण दो, भाई ये समीकरण दो आ गया, ये समीकरण एक आ गया, ये चीज आ गई है, डन। चलो भाई ठीक है, अब यहां पर हम देख पा रहे हैं भाई समीकरण एक और दो में दोनों में लेफ्ट में एक्स प्लस वाई है, क्या हम दोनों को बराबर लिख सकते हैं? क्योंकि लेफ्ट तो दोनों का बराबर है तो राइट भी बराबर होगा, यही होगा। तो हम यहां पर लिखेंगे समीकरण एक तथा दो से, ठीक है भाई, समीकरण एक तथा दो से, तो यहां से हम लिख सकते हैं नब्बे माइनस में ए बटे दो बराबर में एक सौ अस्सी माइनस में बी ओ सी, भाई ये चीज आ गया नब्बे माइनस एक बटे ए बटे दो और बराबर में एक सौ अस्सी माइनस बी ओ सी, ये चीज आ रहा है। ठीक है भाई, हमें क्या चाहिए भाई, हमें चाहिए बी ओ सी और ए चाहिए भाई, बिल्कुल चाहिए ए। ठीक है, हम क्या करते हैं, इस समीकरण को सॉल्व करते हैं। तो समीकरण को सॉल्व कैसे करेंगे, तो यहां पर हम इसको आगे पीछे करके लिख लेते हैं, यानी मुझे चाहिए बी ओ सी एक तरफ, तो बी ओ सी को एक तरफ करते हैं, बाकी को दूसरी तरफ। तो भाई बी ओ सी को जब उठा के इधर लाएंगे तो वो नेगेटिव में है, इधर आके आएगा तो भाई पॉजिटिव में आएगा। तो मैंने लिखा कोण, एक मिनट, हाँ जी, कोण बी ओ सी भाई ये इस साइड आ गया पॉजिटिव आ जाएगा, जैसे कि आप लोग देख सकते हो, यहाँ माइनस में इधर आके प्लस का हो जाएगा। चलो ठीक है, अब ये दोनों चीज उठ के दूसरी तरफ जाएगी तो 90 प्लस का है, उधर जाके माइनस होगा, और ए बटे दो माइनस का है तो वो प्लस का होगा, तो ये भी कर देते हैं। तो यहाँ पर राइट साइड में हमारे पास 180 था ही, ठीक है, उसमें से 90 घटेगा और प्लस में एक बटे ए, एक बटे दो ए आएगा। चलो भाई ठीक है, 80 में से 90 गया, कितना बचा, तो भाई ये भी 90 ही बचा। ठीक है, अब प्लस में एक बटे दो और कोण ए है, भाई ए की जगह हम कोण ए लिखते हैं इसको। ठीक है भाई, तो यहाँ क्या हमें यही ज्ञात करना था, क्या हमें यही चीज़ ज्ञात करनी थी, तो भाई बिल्कुल यही चीज़ हमें ज्ञात करनी थी। ओके, तो ये क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होता है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप और इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये क्वेश्चन यहाँ पर खत्म होता है और फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओके, चलो भाई ठीक है, इसको मैं इरेज करता हूँ, आप मिलते हैं नेक्स्ट पे। ओके, तो आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो प्रश्न नंबर पांच है अगला वाला। तो ये क्या कह रहा है भाई, भाई त्रिभुज एबीसी की भुजा एबी और एसी को क्रमशः डी और ई तक बढ़ाया गया है। यानी क्वेश्चन में क्या देख रहे हैं भाई, एबी को बढ़ाकर हम डी तक लेके आए हैं, ठीक है, और एसी को बढ़ाकर ई तक लेके आए हैं, इतना इसने कहा। उसके बाद क्या है भाई, बीओ और सीओ जो कोण सीबीडी और बीसीई, सीबीडी कौन सा है, तो सीबीडी और, और कौन सा लिखा हुआ है भाई, बीसीई, बीसीई, यानी कि इन दोनों कोणों का ये दोनों रेखा क्या कर रहा है, समद्विभाजक है। समद्विभाजक मतलब क्या हो रहा है कि ये रेखा जो है वो इस कोण को, यानी इसको लिखा जाए इस कोण को दो बराबर हिस्सों में बांट रही है, यानी ये एक्स का है तो ये भी एक्स का होगा। वैसे ये रेखा भी जो सीओ जो है, सीओ ये बीसीई को, जैसे आप देख पा रहे हो सीओ बीसीई को, बीओ सी सीबीडी को, पहला पहले के साथ, दूसरा दूसरे के साथ, ठीक है। क्रमशः का मतलब यही होता है कि पहला पहले का समद्विभाजक है, दूसरा दूसरे का समद्विभाजक है, ठीक है। तो यहां पर हमने लिख दिया, ये आ गया वाई, और ये भी वाई आ गया। भाई इतना हमने मान लिया। भाई इसका कहने का मतलब यही था कि ये रेखा इस कोण को समद्विभाजित कर रही है और ये सीओ रेखा इस कोण को समद्विभाजित कर रही है, मतलब दो समान भागों में बांट रही है। डन, चलो भाई ठीक है। उसके बाद क्या कहा गया है, तो भाई जो बिंदु ओ पर मिलते हैं, भाई ये दोनों जो कट के निकल रहे हैं ना वो दोनों ओ पर मिल रहे हैं, ठीक है भाई मिलते हैं। <coughs> सिद्ध कीजिए कि B O C, B O C कौन सा कोण है, तो बी ओ सी ये वाला कोण है, ये वाला कोण जो है वो 90 माइनस एक बटे दो बी ए सी के बराबर है। 90 माइनस ये वाला कोण बी ए सी, भाई इस ये किसके बराबर है, तो ये बराबर है 90 माइनस ये वाले कोण के बराबर, वो भी हाफ के साथ। ये हमें सिद्ध करना है। चलो भाई देखते हैं सबसे पहले इसमें क्या क्या चीज दिया हुआ है, पहले हम दिया हुआ लिखते हैं उसके बाद आएंगे क्वेश्चन के सॉल्यूशन पे। तो सबसे पहले हमने लिखा भाई क्या क्या चीज दे रखा है इसमें। <coughs> तो यहां लिखा भाई दिया है, दिया है की बात करते हैं तो यहां पे हमने देखा भाई आ, इसमें हमने देख लिया है कोण कोण कोण, ठीक है। इसमें हमें दे रखा भाई कोण डी बी ओ जो है वो बराबर है कोण ओ बी सी के। भाई यहां पे हमने लिखा भाई ये कोण इसके बराबर है, ये हो गया, ठीक है भाई। उसके बाद और क्या लिखा हुआ है, तो और लिखा हुआ है कोण बी सी ओ जो है ये बराबर है कोण ओ सी ई के बराबर है। चलो भाई ठीक है, यहां पर हम क्या कर रहे हैं भाई, डी बी ओ जो है वो भाई बी क्या लिखा मैंने, ओ बी सी, यानी ये एक्स इस एक्स के बराबर है और ये वाई इस वाई के बराबर है, यही चीज लिखी है हमने, ज्यादा कुछ नहीं लिखा, बस यही लिखा है। ओके चलो उसके बाद हमें क्या सिद्ध करना है वो करते हैं। तो हमें पता है यहां पर सिद्ध करना है, <coughs> सिद्ध करना है, हमें यहां पे आते हैं तो यहां पर हम लिख सकते हैं कि भाई कोण बीओसी, बीओसी ये बराबर होगा 90 डिग्री माइनस में एक बटे दो कोण बीएसी, भाई ये चीजें हो गई, ठीक है। बीओसी बराबर है 90 डिग्री माइनस में हाफ एक बटे दो, एक बटे दो बीएसी के बराबर है। डन, चलो भाई ठीक है। उसके बाद अब आते हैं सिद्ध पे। भाई सिद्ध कैसे होगा, तो भाई सिद्ध की बात करूं तो यहां पर हम क्या देख सकते हैं भाई, जैसा कि इस त्रिभुज में आप देखोगे, इस त्रिभुज में ये वाले त्रिभुज की बात करें भाई, जो ये वाला त्रिभुज हमारे पास है, ठीक है, इस त्रिभुज में ये कोण जो है, ये वाला जो कोण है ये बाह्य कोण है, ये बाह्य कोण है, तो ये कोण इस और इस कोण के योग के बराबर होगा, तो भाई बिल्कुल होगा। तो हम यहां पर लिख सकते हैं कि भाई त्रिभुज कौन सा वाला हमारा एबीसी में, एबीसी में इसमें हम लिख सकते हैं भाई कोण डी बी सी जो है <coughs> ये बराबर होगा कोण किसके भाई, ये बी ए सी प्लस में बी ए सी प्लस में कोण ए सी बी, भाई इन दोनों के योग के बराबर होगा। डन, ठीक है भाई। उसके बाद हम बात करते हैं भाई इसी त्रिभुज में क्या, देखो इसको हमने बाह्य कोण लिया तो ये इन दोनों के योग के बराबर होगा, तो हम इसका रीजन भी लिख देते हैं। क्या भाई रीजन लिखा हमने, तो रीजन इसका हमने लिख दिया भाई बाह्य कोण, ठीक है भाई, बाह्य कोण लिख दिया हमने। ओके, अब इसके बाद इसी में हम क्या ऐसा कुछ लिख सकते हैं कि भाई ये वाला जो बाह्य कोण है वो इसके और इसके बराबर है, क्या ये हो सकता है? तो भाई बिल्कुल हो सकता है। तो वही मैं लिखता हूं यहां पर कोण BCE जो है, कोण BCE जो है ये बराबर होगा किसके भाई, BCE जो है ये बराबर होगा कोण BAC प्लस में कोण भाई AC ABC। भाई ये चीज लिखा मैंने, क्या लिखा भाई, ये बाह्य कोण है, इसको छोड़ के इन दोनों के योग के बराबर होता है, ये तो आपको पता है। ठीक है, बाह्य कोण का मतलब कि किसी भी त्रिभुज के अंदर अगर ये बाहर वाला कोण जो होता है वो हमेशा इन दोनों के योग के बराबर, इन दोनों के जोड़ के बराबर होता है, ये हमें पता है। ठीक है, वही चीज हमने यहाँ पे अपनाई है, बाहर वाला कोण इन दोनों के जोड़ के बराबर है, वो लिख दिया हमने। और रीजन सेम टू सेम, भाई जो ऊपर क्या था वही सेम किया नीचे, ठीक है, सेम आ गया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। ओके, अब मैं इन दोनों समीकरण को अगर जोड़ देता हूं, जोड़ने का मतलब यहां पर मैंने देखा कि भाई मैंने इसको लिख दिया है समीकरण एक और दो, भाई इन दोनों को अगर मैं जोड़ देता हूं, <clears throat> समीकरण एक में दूसरे को जोड़ा गया। अब जोड़ते ही आप देख सकते हो भाई क्या क्या चीजें आ रही है। तो यहां पर लिखा मैंने कोण DBC प्लस में कोण BCE ये बराबर हो जाएगा इसके, इसको लिखा जाए तो कोण BAC प्लस कोण BAC प्लस कोण ACB प्लस कोण ABC। क्या ये लिखा जा सकता है? तो भाई बिल्कुल, हमने लेफ्ट को लेफ्ट से जोड़ा, राइट को राइट से जोड़ा। अब देखिए इसमें क्या क्या चीजें हमें पता है वो हम इसको आराम से कन्वर्ट कर सकते हैं। तो भाई DBC, DBC कौन सा है? DBC, इसको दोनों को x माना था भाई, दो x थे तो हमने इसको लिया दो x, ठीक है। उसके बाद आता है भाई BCE, BCE कौन सा है? तो भाई BCE ये दो y है, तो हम इसको दो y लिख सकते हैं, तो भाई बिल्कुल लिख सकते हैं। तो भाई हमने लिखा यहाँ पर ये दो y आ गया, चलो भाई ठीक है। उसके बाद क्या है तो भाई BAC, BAC, अब यहाँ पे देखोगे भाई BAC, BAC कौन सा कोण है? तो ये वाला BAC है। ACB कौन सा है? तो ये वाला है। और ABC कौन सा है? ये वाला। मतलब तीनों कोणों का योग कितना होगा? इन तीनों कोणों का योग भाई 180 होगा। तो हम कह सकते हैं भाई इस तीनों को, इन तीनों को हम 180 लिख सकते हैं और जो बचा उसको रहने देते हैं। तो हमने यहां पर लिखा क्या कि कोण BAC प्लस में 180 डिग्री लिख दिया, ठीक है भाई, ये लिख सकते हैं हम। और यहां पर रीजन में हम लिख सकते हैं तीनों कोणों का योग, <clears throat> यहां पर लिख सकते हैं त्रिभुज के तीनों कोणों का योग, भाई त्रिभुज के तीनों कोणों का ये योग ये हो चुका है, डन, ठीक है भाई। अब इसमें देखते हैं कुछ क्या कॉमन आ रहा है। तो यहां पर हमने देखा इसमें से दो कॉमन आ रहा है, तो भाई दो हमने यहाँ पे से कॉमन ले लिया और ये आ गया एक्स प्लस वाई, ठीक है, ये आ गया। यहां की बात करें तो ये हमारे पास है भाई कोण BAC, प्लस में 180 डिग्री, भाई ये चीज हमारे पास आ चुका है। ओके, अब यहां पर एक और चीज देखिए कि भाई अगर मैं देखूं त्रिभुज BOC में, भाई लिखा मैंने त्रिभुज BOC में, तो इसमें हम लिख सकते हैं भाई x प्लस में y और प्लस में कौन सा भाई BOC, ये कितना होगा, तो भाई ये 180 डिग्री होगा। भाई ये कह सकते हैं यहाँ पे भाई त्रिभुज BCO जो है इसके अंदर x प्लस वाई प्लस में ये O कोण, इन तीनों का योग जो होगा वो 180 डिग्री होगा। डन, चलो भाई ठीक है 180 होगा। तो इसका रीजन क्या होगा, तो इसका रीजन जो ऊपर था वही कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 होता है और हमने सेम लिख दिया। ओके डन, ठीक है। अब यहां पर से अगर मैं x और y का मान निकालूं तो क्या आएगा, तो भाई यहां से अगर हम x और y का मान निकालते हैं तो यहां पर हम कह सकते हैं भाई x प्लस में y बराबर आएगा 180 माइनस में, देखो क्या हो रहा है, x प्लस वाई निकालना तो 180 माइनस में ये उस साइड जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो BOC होगा। तो हमने लिखा भाई कोण BOC लिख दिया, ठीक है। अब यहां पर देखिए क्या है, यहां पर ये समीकरण एक थी हमारे पास, ठीक है, ये समीकरण एक हो गया, और <coughs> इसकी बात करें तो यहां समीकरण दो हो गया। अब यहां से आप देखिए x प्लस वाई का मान यहां से हम उठाकर क्या इसमें रख सकते हैं, तो भाई बिल्कुल रख सकते हैं। तो भाई रख देते हैं यहां पर, तो हम यहां पर लिखेंगे x प्लस वाई का मान समीकरण दो, दो नहीं एक में रखने पर, एक में रखने पर भाई समीकरण x प्लस वाई का मान समीकरण एक में रखा गया। एक में रखेंगे तब क्या होगा, तो एक में रखेंगे तो x का मान तो ये है, x प्लस वाई का मान ये है, मतलब 180 माइनस में BOC, ठीक है, और इसके साथ क्या लिखा हुआ है, तो इसके साथ लिखा हुआ है दो गुना में, तो हम इसको दो गुना में लिखते हैं, तो भाई दो गुना में लिखा, और बराबर में क्या है हमारे पास, तो भाई बराबर में आ रखा है भाई बी ए सी और प्लस में 180, तो हमने यहां पर लिखा भाई बी ए सी प्लस में 180, भाई ये चीज आ रखा है। इसको जब मैं अंदर गुना करता हूं तो ये आएगा भाई 360 माइनस बी ओ सी बराबर में बी ए सी और प्लस में 180, भाई ये चीज आ गई हमारे पास। डन, ठीक है भाई। अब इस 180 को उठा के इधर लाते हैं, BOC को उठा के इस साइड लाते हैं, तब क्या होगा, तो अच्छा ये दो गुना होगा तो यहाँ भी दो आएगा भाई, ये दो जब अंदर गुना होगा तो यहाँ पे भी दो आएगा। इसको उठा के उधर भेजते हैं 180 को इधर, तो यहाँ पर हमने देखा 360 माइनस में 180 आएगा, <clears throat> जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो इधर आएगा, और BAC को इधर लाएंगे तो माइनस में कोण BAC हो जाएगा, ठीक है। इस दो वाले को इधर भेजा तो दो BOC हो गया। भाई ऐसा क्यों कर रहे हैं, ये इसलिए कर रहे हैं क्योंकि जो हमें प्रूफ करना था इसमें, उसमें BOC को अलग करना था, BOC अकेला अलग रहेगा और BAC अलग रहेगा। तो यहां पर हमने देखा भाई BOC को हमने अलग अकेला अलग कर दिया है। अब अकेले में क्या रह गया, दो तो इसके साथ है, इस दो को भी भेजते हैं इधर, तो यहां पर ये भाग माइनस हो गया, कितना बचा, तो नब्बे बचा, ओके सॉरी नब्बे नहीं अस्सी, एक सौ अस्सी बचा।
और माइनस में बी ए सी है, ठीक है। ये दो को जब इधर लाएंगे तो इसके नीचे आ जाएगा और ये आ गया कोण बी ओ सी। चलो बहुत बढ़िया। दोनों के नीचे अगर मैं अलग अलग लिखूं तो क्या होगा, 180 बटे में दो आएगा तो ये कितना आएगा, तो भाई ये 90 आएगा। भाई 180 के नीचे जब दो रखेंगे तो 90 आएगा, ठीक है। और उसके बाद माइनस में बी ए सी के नीचे दो रखेंगे तो ये एक बटे दो बी ए सी ही रहेगा, ठीक है, और बराबर में कोण बी ओ सी है। क्या हमें यही सिद्ध करना था कि बी ओ सी जो है 90 माइनस एक बटे दो बी ए सी के बराबर है, तो बी ओ सी नब्बे माइनस एक बटे दो बी ए सी के बराबर है, यही सिद्ध करना था और ये सिद्ध हो चुका है, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। तो यहां पर हमने क्या देखा, तो ये हमने यहां पर ये देखा कि यहां पर इसमें इस बाह्य कोण से इन दोनों को योग करके लिख दिया पहला समीकरण, इस बाह्य कोण से इन दोनों का योग करके लिख दिया दूसरा समीकरण, दोनों को जोड़ा और हमारे सामने ये समीकरण बन गई। और जो हमने इसमें दो एक्स और दो वाई मान था उसको यहां पर रखा है, ठीक है, और साथ में इसमें देखा कि ये त्रिभुज के तीनों कोण <laughs> हमें यहां पर दिख रहे हैं, तो तीनों कोण जब दिख रहे हैं तो इन तीनों को जोड़ा और ये 180, कोई दिक्कत नहीं, तो उसको 180 रखा, जो बचा उसको रहने दिया। और दूसरी समीकरण हमने निकाली भाई नीचे वाले त्रिभुज से कि भाई तीनों कोणों का योग 180 होता है, ठीक है, कहाँ पे क्या गया, ये रहा, तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी है, और यहां से एक्स प्लस वाई का मान निकाल कर और फिर इसी के अंदर रख दिया, और रखते के साथ हमने देखा तो ऐसा कुछ आ गया, और इसको सॉल्व किया तो ये आंसर, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं। ओके, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो और इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ये भी क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होता है और ये भी एक most important question है। ओके, तो इसकी प्रैक्टिस भी जरूर करनी है आपको। ओके, तो इसके बाद हम आ, आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, अगला देखते हैं कौन सा मोस्ट इंपॉर्टेंट वाला है। ओके, चलो। हाँ जी, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो यहां हमें दे रखा है दी गई आकृति में, जैसी आकृति आप यहां देख पा रहे हो, इसमें क्या कह रहा है कि भाई बीडी जो है वो एसी पर लंब है। जैसे कि आपने देखा भाई बीडी जो है वो एसी पर लंब है, चलो बहुत अच्छी बात है, ये लंब हो गया। उसके बाद क्या कहा गया है कि भाई डीसीबी जो है, डीसीबी की बात करें तो ये डीसीबी जो है ये 30 डिग्री का कोण बना रहा है, चलो ठीक है। तथा ईएसी, ईएसी की बात करें तो ये ईएसी ये जो कोण है वो 50 डिग्री का कोण है, ये हमें दे रखा है फिगर में भी और यहाँ पे भी, चलो अच्छी बात है। अब इसने कहा है एक्स तथा वाई का मान ज्ञात करना है, मतलब ये दोनों एक्स और वाई का मान हमें ज्ञात करना है। भाई कैसे होगा, भाई निकालेंगे, कोई दिक्कत नहीं, निकालेंगे इसको। सबसे पहले हम लिखते हैं भाई क्या क्या चीज दिया हुआ है, तो भाई लिखा हमने दिया है, ठीक है, दिया है की कंडीशन में यहां आते हैं तो यहां हम देख सकते हैं भाई त्रिभुज कौन सा वाला लेंगे पहले। भाई पहले हमने लिया त्रिभुज ए, सॉरी दिया है हमें तो जो जो चीज दिया है पहले वो लिखते हैं। तो इसमें हमें दिया हुआ है भाई क्या क्या चीजें, तो भाई बीडी जो है वो लंब है भाई एसी के, ठीक है, और कोण डीसीबी जो है ये बराबर है तीस डिग्री के, चलो भाई ये चीज दे रखा है। और साथ में हमें दे रखा है कोण ई ए सी जो है वो पचास डिग्री है। भाई सबसे पहले जो हमें दिया हुआ है कि दिया है क्या है, मतलब क्या क्या चीजें क्वेश्चन में गिवन है, पहले वो लिखी। ओके, उसके बाद हमें देखना है भाई ज्ञात क्या करना है, तो हम आते हैं भाई ज्ञात करना है।
ज्ञात करना है। तो ज्ञात करना है कि कंडीशन में आते हैं तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं भाई x का मान हमें ज्ञात करना है और <coughs> y का मान ज्ञात करना है, ये दो मान हमें ज्ञात करने हैं। डन, चलो ठीक है। उसके बाद हम आते हैं किस पे, तो हल पे। ओके, तो यहां पर हल में आते हैं तो जैसा हम देख पा रहे हैं कि भाई x और y का हमें ज्ञात मान ज्ञात करना है। तो यहां पर अगर मैं त्रिभुज बात करूं, भाई त्रिभुज हमारे पास जो ए सी ई जो है, ये जो त्रिभुज है, क्या इसके लिए ये जो बाहर का x वाला कोण जो है, क्या ये बाह्य कोण है? तो भाई बिल्कुल बाह्य कोण है, क्योंकि हमने देखा ये लाइन बाहर जा रही है और ये बाहर वाला कोण है और वो अपने कोण को छोड़कर इन दोनों कोणों के योग के बराबर होता है। बिल्कुल बाह्य कोण में यही होता है। तो भाई इसी को लेकर क्वेश्चन को भी देखेंगे हम यहाँ पे। तो हमने देखा भाई त्रिभुज कौन सा वाला भाई, ए ई सी है, ए ई सी में यहां पर लिखा इस कंडीशन में भाई x जो है वो बराबर है किस, ये भाई ये x है ये इस कोण इस कोण के बराबर है, तो इनको लिख लेते हैं भाई। एक नाम क्या है, तो इसका नाम है E A C, E A C, E A C जो कि यहां पर लिखा हुआ ई ए सी पचास डिग्री का है, और प्लस में डी सी बी जो ये वाला कोण है भाई कितना आ रहा है भाई डी सी बी ये तीस डिग्री जो था वही आएगा। तो हमने यहां पर लिखा कोण डी सी बी ये आ रहा है, और ये क्या आ रहे हैं, तो इसको हम लिखेंगे यहां पर क्या कि भाई ये बाह्य कोण है, ठीक है भाई, ये बाह्य कोण हो गया, डन। अब यहां पर मैं इसका मान लिखता हूं, तो मान लिखने के बाद क्या देखा जाए तो भाई लिखने के बाद देखना क्या है, सीधे आंसर। ई ए सी कितना है पचास, ठीक है, डी सी बी कितना है तो भाई ये है तीस, और इन दोनों को जोड़ा तो यहां से हम देख पा रहे हैं कि एक्स का मान आ गया भाई अस्सी डिग्री, भाई ये आ गया पचास डिग्री और तीस डिग्री को जोड़ा तो एक्स का मान अस्सी डिग्री आ गया। और हम देख सकते हैं भाई इस एक्स का मान कितना आ गया, अस्सी डिग्री आ गया। चलो भाई बहुत बढ़िया, ये अस्सी डिग्री आ गया। उसके बाद क्या देखें भाई, उसके बाद हमें निकालना है y का मान, और y का मान कैसे निकलेगा, तो जैसे कि मैं मान लो कि भाई ये बिंदु जो है ये O बिंदु है, ये O बिंदु मान लिया इसको, ठीक है। अब इसके बाद देखा जाए भाई इसमें भाई हमने देखा त्रिभुज ए डी ओ की बात करें, ए डी ओ में की बात करें, अच्छा देखो इसी में आपको बता देता हूँ कैसे निकलेगा, पहले डायरेक्टली बताता हूँ फिर उसको हम रिटर्न में लिखेंगे पूरा। देखो यहाँ पर क्या है कि मैं इसको सबसे पहले तो इरेज करता हूँ, ठीक है। यहां पर देखा ये कोण तो 50 डिग्री का था, ठीक है, ये 90 डिग्री का था, और 50 प्लस 90 और ये तीनों कोणों का योग तो 180 होगा होगा। तो भाई 50 प्लस 90 कितना होता है 140, और 140 को 180 में घटाओगे तभी ये तीसरा कोण आएगा, यानी ये वाला जो कोण है ये आ रहा है आपका 40 डिग्री का, ठीक है। अब इसी का शीर्षाभिमुख कोण ये भी 40 का होगा, ठीक है, और ये 80 का हम निकाल चुके हैं, आठ चार बारह एक सौ साठ हो गया, और ये कितने का आएगा, तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी होता है, तो ये जब 160 आ रहा है तो ये 120 आ रहा है तो ये वाला 60 का आएगा, ठीक है, तो ये 60 आंसर हो जाएगा। अब इसी को हम रिटर्न फॉर्म में करते हैं भाई कैसे हुआ, तो यहां पर सबसे पहले हम क्या लेंगे, तो सबसे पहले <coughs> हम लेंगे इस कोण में A O D, A O D हमने त्रिभुज ले लिया, ठीक है, और इसके अंदर हमने लिखा भाई क्या, तो इसके अंदर हमने लिखा ये क्या नाम है, ई ए सी, सॉरी इसको लिख लेते हैं ओ ए डी लिख लेते हैं, कोण ओ ए डी प्लस में कोण ए डी ओ प्लस में कोण ए ओ डी। भाई तीनों कोणों का योग 180 डिग्री लिख दिया हमने, इसमें कोई दो राय नहीं भाई, बिल्कुल यही होता है कि भाई त्रिभुज के तीनों कोणों का योग जो कि 180 डिग्री होता है, ठीक है, ये हमने लिख दिया यहाँ पर, तो यहाँ पे आ गया। अब इसमें देखेंगे भाई ए ओ डी कितने का है, भाई ए ओ डी की बात करें, ए ओ डी कौन सा है, ये कहाँ गया, sorry O A D, O A D ये कोण 50 डिग्री का हमें दे रखा है भाई, दे रखा है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे इसको 50 डिग्री, ये आ गया 50 डिग्री। उसके बाद ए डी ओ की बात करें तो ए डी ओ तो क्या था, लंब था भाई, ये यहाँ पर लंब आ रखा है, लंब मतलब 90 डिग्री, 90 डिग्री मतलब हमने यहाँ पर लिखा 90 डिग्री आ गया, ठीक है। और उसके बाद क्या है तो ए ओ डी बच गया, तो उसको रहने देते हैं ना, तो भाई ए ओ डी कितना आ गया भाई, ये ए ओ डी रह गया और बराबर में 180 डिग्री आ गया, ठीक है। इस 90 और 50 को जोड़ा और दूसरी साइड ले आके माइनस कर देंगे, तो यहां हम देख पा रहे हैं भाई कोण ए ओ डी जो है ये आ गया भाई 180 डिग्री माइनस में 140 डिग्री, भाई ये आ गया। और इसको जैसे ही मैंने माइनस किया तो ये 40 डिग्री आ गया है और कोण हम लिख सकते हैं ए ओ डी जो है ये 40 डिग्री आ चुका है। चलो अच्छा, इसको बॉक्स में रखते नहीं, इसको नॉर्मल लिख दिया। अब यहां पर देखिए ये जो ए ओ डी हमने निकाला ये 40 डिग्री हम निकाल चुके हैं, तो क्या ये भी 40 का होगा? तो भाई बिल्कुल 40 का होगा, वो भी कैसे, शीर्षाभिमुख कोण होगा। तो हम यहां पर लिख सकते हैं कोण बी ओ ई बराबर होगा कोण ए ओ डी, ये होगा। और इसका रीजन हम लिख सकते हैं क्या हो रहा है, तो शीर्षाभिमुख कोण, शीर्षाभिमुख कोण भाई, ठीक है, शीर्षाभिमुख कोण हो गया, डन। और हमने देखा हुआ ए ओ डी तो 40 का था, तो ये 40 का होगा, यानी हम लिख सकते हैं यहां पर क्या, तो यहां पर हम लिख सकते हैं तब कोण बी ओ ई जो है, कोण बी ओ ई ये हमारा है 40 डिग्री का। चलो भाई ये चीज आ गया, कोण बी ओ ई 40 का हो गया। अब यहां से कहें भाई तीनों कोणों का योग यानी बी ओ ई त्रिभुज के अंदर, तो हमने यहां पर लिखा कि भाई त्रिभुज बी ओ ई में, तो इसमें हम देख पा रहे हैं तो भाई x प्लस में y और प्लस में देखो यहां पर देख सकते हैं भाई बी ओ ई त्रिभुज की बात करें तो एक तो x है, एक y है और एक ये कोण है। इस कोण का नाम क्या है, बी ओ ई है, इसका भी मान नहीं पता, बी ओ ई है, तो बी ओ ई हमारा 40 का आ चुका है, तो इसको हम लिख लेते हैं भाई। भाई ये आ गया कोण बी ओ ई और ये तीनों कोणों का योग भी 180 डिग्री होगा, क्योंकि हमें पता है त्रिभुज के तीनों कोणों का योग, के तीनों कोणों का योग कितना आ रहा है, 180 डिग्री। चलो भाई ठीक है, अब यहां पर इसके मान लिखना शुरू करते हैं, जिस जिसके मान हमें पता है। तो हमने यहां पर देखा भाई x का मान हमें 80 डिग्री दे रखा है, तो हमने यहां पर 80 लिखा। <coughs> Y का मान हमें नहीं पता तो उसको रहने देते हैं, और BOE का मान कितना है, 40 डिग्री है, तो 40 लिखते हैं। ठीक है भाई, यहां पर 40 लिख दिया, और इसके बराबर में आ रहा है 180 डिग्री। ठीक है, इस आठ अस्सी और 40 को जोड़ेंगे कितना होगा, 120, उसको उठा के दूसरी तरफ लेके जाते हैं, तो y का मान कितना आ रहा है, तो भाई 180 माइनस में 120 डिग्री आ गया। ठीक है भाई, ये चीज आ गया, और यहां से y का मान हमारा 60 डिग्री आ चुका है, और हम यहां पर देख पा रहे हैं भाई y का मान 60 डिग्री है और, और x का मान 80 डिग्री है, और यही दोनों हमें ज्ञात करने थे और वो हमने ज्ञात कर लिए, कोई दिक्कत नहीं। ओके, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो यहाँ पर, और इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो, और क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होता है। और आपने भाई अब देख लिया इस most important question में हम एक्स वाई कैसे निकाल पा रहे हैं, वो आपने देख लिया है। तो अब आपको करनी है इस क्वेश्चन की दोबारा से प्रैक्टिस कि ये एकदम माइंड में सेट हो जाए आपके। ओके, चलो भाई ठीक है, मैं इसको इरेज करता हूँ, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और अगले क्वेश्चन को देखते हैं भाई वो कौन सा मोस्ट इंपॉर्टेंट वाला है, भाई देखते हैं, बिल्कुल देखते हैं। हाँ जी, अगले क्वेश्चन की बात करें तो ये हमें दे रखा है क्या, कोई दी गई आकृति में, जो आकृति हम यहाँ देख पा रहे हैं, इसमें पी क्यू आर की भुजा क्यू आर को बिंदु एस तक बढ़ाया गया है। तो यहाँ पर क्या है, पी क्यू आर एक त्रिभुज है, उसमें क्यू को क्यू आर को बढ़ाकर एस तक लेके गए हैं, ये बात कही इसने। चलो ठीक है, उसके बाद क्या है, यदि पी क्यू आर और पी आर एस के समद्विभाजक, मतलब पी क्यू आर और पी आर एस इन दोनों कोणों के समद्विभाजक अगर हमने क्या किया टी बिंदु पर मिलते हैं, मतलब इन दोनों कोणों के समद्विभाजक कहा जाए तो ये अगर x का है तो ये भी x का होगा, ये y का है तो ये भी y का होगा, y का होगा। अब यहाँ पर जो बीच में से लाइन जा रही है वो जाकर T पर मिल रही है। चलो ठीक है, इसने कहा T पर मिल रही है, मिला दिया हमने। उसके बाद इसने कहा है तो सिद्ध कीजिए, क्या सिद्ध करना है कि भाई कोण Q T R, Q T R कौन सा है, तो ये वाला जो कोण है वो क्यू पी आर इस कोण के आधा है। ठीक है, मतलब ये जितना भी कोण होगा इसका आधा वो वाला है। ओके, तो भाई ये कैसे ज्ञात होगा, तो भाई बिल्कुल ज्ञात होगा, क्यों नहीं ज्ञात होगा। यहां पर आते हैं सबसे पहले भाई दिया है क्या, तो दिया है लिखते हैं। ठीक है भाई, दिया है की बात करते हैं तो दिया है में हम क्या देख पा रहे हैं, तो यहां पर हमने देखा भाई त्रिभुज पी क्यू आर में भाई इसमें हमें दे रखा है कि भाई कोण ये दोनों बराबर हैं, यानी कि पी क्यू टी बराबर में है आर क्यू टी, भाई ये बराबर है, और साथ में हमें दे रखा है भाई पी आर टी बराबर है एस आर टी, भाई ये दोनों कोण बराबर हैं और इनको हमने माना हुआ है ये एक्स और ये वाई। ठीक है भाई, ये चीज हमें दे रखी है, डन। चलो ठीक है, उसके बाद हमें सिद्ध क्या करना है वो लिखते हैं। तो यहां पर हमने लिखा सिद्ध करना है, सिद्ध करना है। तो सिद्ध करना है कि कंडीशन में आते हैं तो यहां पर हम क्या देख पा रहे हैं, तो यहां देख पा रहे हैं भाई क्यू टी आर जो है, क्यू टी आर की बात करें भाई, क्यू टी आर जो है ये एक बटे दो है क्यू पी आर के, ये सिद्ध करना है। तो हमने यहां पर लिखा क्यू टी आर जो है वो एक बटे दो है कोण क्यू पी आर के। भाई ये चीज है, क्यू टी आर जो है वो एक बटे दो है क्यू पी आर के, ये हमें सिद्ध करना है। चलो भाई ठीक है, सिद्ध करते हैं। उसके बाद हम आते हैं भाई किस पे, तो सिद्ध पे आते हैं। ठीक है भाई, सिद्ध की बात पे आते हैं। तो सिद्ध की बात यहां पर आएंगे तो यहां पर हम देखते हैं जैसे कि अगर ये दो वाई है तो ये कितने का होगा, तो इसकी बात करें तो भाई पूरा 180 होता है तो ये आएगा 180 माइनस दो वाई आएगा। क्या ये होगा? तो भाई बिल्कुल होगा। तो यहां पर मैं आता हूं सबसे पहले किस पे, तो सबसे पहले हम लिख सकते हैं, देखो जो जो चीजें यहाँ पर बन रही है मैंने ये लिख दिया है, चलो कोई बात नहीं, इसको हमें इससे रिलेट करना है तो वो भी देखते हैं। तो पहले मैं इसमें ये करता हूं कि त्रिभुज कौन सा वाला भाई, पी क्यू आर में, भाई त्रिभुज पी क्यू आर की बात करी जाए तो अगर मैं त्रिभुज पी क्यू आर की बात करूं तो इसमें बाह्य कोण क्या है, तो ये बाह्य कोण है, ये पूरा बाह्य कोण है, ये पूरा बाह्य कोण बन रहा है। और बाह्य कोण की बात की जाए तो कोण पी आर एस जो है, यानी मैंने लिखा कोण पी आर एस जो है वो किसके बराबर होगा, तो वो बराबर होगा कोण पी के और ये कोण क्यू के, इन दोनों के बराबर होगा। यानी हम लिख सकते हैं भाई कोण पी जो हमारे पास है, पी का नाम क्या रखा हुआ है इसने, कोण पी का नाम है क्यू पी आर, हाँ कोण क्यू पी आर जो है, ठीक है, ये प्लस में कोण पी क्यू आर, इन दोनों के योग के बराबर है। और इसको हम लिखते हैं क्या, बाह्य कोण, बाह्य कोण लिख दिया। चलो भाई ठीक है, अब इसमें इसके मान को लिखते हैं, जो जो चीजें हमने मानी हुई है वो लिखते हैं। तो मानी हुई की बात करें तो पी आर एस की बात करें तो वो दो वाई है, तो हमने यहां पर लिखा दो वाई। ठीक है, क्यू पी आर की बात करें तो क्यू पी आर इसको हमने कुछ नहीं माना है, जो है वो यही है, क्यू पी आर है। ठीक है, और ये हमारे पास आ रखा है दो वाई, पी क्यू आर को हमने क्या मान रखा है, पी क्यू आर को दो एक्स मान रखा है, तो ये दो एक्स लिखा हमने। ठीक है भाई, ये दो एक्स आ गया। ये समीकरण हमारे पास क्या होगी, एक समीकरण होगी, इसका यूज करेंगे अभी भाई, इसका यूज करेंगे अभी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अच्छा हम क्या करते हैं इसमें आ, करेंगे अभी, यूज करेंगे, कोई दिक्कत नहीं। जितना भी हमें इसको आगे की जरूरत पड़ेगी हम उसको नेक्स्ट वाले में पुट कर देंगे। और कब देखेंगे तो यहां पर आते हैं त्रिभुज टी क्यू आर को, और इसको पहले देखते हैं उसके बाद रिलेट किया जाएगा। और कैसे, तो यहां देखिए, तो भाई हमने देखा पहले क्या कि भाई त्रिभुज टी क्यू आर में, भाई इसकी बात करें, टी क्यू आर में की बात करें तो इसमें टी क्यू आर के अकॉर्डिंग, यानी मैं इसको बनाता हूं लिखा भाई ये त्रिभुज हमारा टी क्यू आर, इसके अकॉर्डिंग कहा जाए तो इसमें भी ये बाह्य कोण बन रहा है भाई, ये बाह्य कोण बन रहा है, ये वाला बन रहा है। अगर ये बाह्य कोण बन रहा है तो ये इस T और इस Q में जो X है इन दोनों के योग के बराबर होगा, बिल्कुल होगा। तो इसमें भी हम लिखते हैं, तो इसमें मैंने यहां पर लिख दिया क्या कि भाई कोण टी आर एस जो है ये बराबर है किसके भाई, टी टी आर एस जो है वो बराबर है कोण टी के, और टी का नाम क्या है तो कोण क्यू टी आर है भाई, इस टी को हम क्यू टी आर लिख सकते हैं, तो भाई बिल्कुल लिख सकते हैं। उसके बाद प्लस में क्या है कोण टी क्यू आर है भाई, इसके योग के बराबर है। ओके, अब इनकी वैल्यूज को रखते हैं। अब वैल्यूज की, अच्छा इसमें रीजन भी लिखना है, रीजन हम लिखेंगे क्या, तो भाई बाह्य कोण, बाह्य कोण है, ठीक है भाई, बाह्य कोण आ गया। अब इसकी बात करें, यहां पर रीजन की बात करें तो रीजन में हम क्या लिख सकते हैं, तो भाई रीजन में हम लिख सकते हैं भाई T R S, T R S को हमने वाई माना हुआ था तो वाई लिखा, ठीक है। क्यू टी आर की बात करें तो क्यू टी आर, इसको हमने क्यू टी आर ही रहने देते हैं, ठीक है। और प्लस में टी क्यू आर की बात करें तो टी क्यू आर इसको हमने माना हुआ है एक्स माना हुआ है, चलो भाई इसको एक्स मान लिया हमने, डन। अब देखो क्या करते हैं, तो हम क्या करते हैं इस एक्स को उठा के इस साइड लाते हैं, तो इस साइड लाएंगे तो क्या आएगा, तो y माइनस एक्स बराबर में क्यू टी आर आएगा। चलो भाई ठीक है, क्या इसको मैं वैसा कुछ रिलेट कर पा रहा हूं, तो इसको भी उठा के इस साइड ले आएंगे, तो दो वाई माइनस दो एक्स बराबर में कोण क्यू पी आर आ रहा है। चलो भाई ये चीज आ गया। क्या इसमें से दो कॉमन लिया जा सकता है, तो भाई बिल्कुल दो कॉमन ले सकते हैं, ये आ रहा है वाई माइनस में एक्स बराबर कोण क्यू पी आर, भाई ये चीज आ गया। Y दो वाई माइनस एक्स क्या आ रहा है क्यू पी आर के बराबर आ रहा है, और y माइनस एक्स जो है क्यू टी आर के बराबर आ रहा है। अब यहां पे देखिए इसको समीकरण एक ही मान लेंगे और इसको समीकरण दो मान लेंगे, ठीक है। अब यहां से y माइनस एक्स को उठा के हम इसमें रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमने y माइनस एक्स को उठा के इसके अंदर रखा, तब क्या करेंगे भाई, हमने वह क्या भाई y माइनस एक्स का <coughs> मान समीकरण दो से एक में रखने पर, ठीक है भाई। अब y माइनस एक्स का मान क्या था भाई, तो क्यू टी आर था, उसको उठा के हम यहां रखेंगे, तो हमने लिखा भाई दो कोण क्यू टी आर बराबर है क्यू पी आर के, भाई यही है दो, ये क्या क्यू टी आर को यहां रखेंगे तो दो क्यू टी आर आएगा और क्यू पी आर आएगा, ये आएगा। अब यहां से अगर मैं इस दो को इस साइड भेज दूं तो क्या आ रहा है, तो क्यू टी आर बराबर में आ रहा है एक बटे दो कोण क्यू पी आर। क्या हमें यही याद करना था कि भाई क्यू टी आर जो है वो एक बटे दो क्यू पी आर के बराबर, तो भाई बिल्कुल यही याद करना था, और ये यहाँ पर ज्ञात हो चुका है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। और ये भी आपका एक most important question है, ओके। तो इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए और उसके बाद हम देखते हैं तो इसमें इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये भी क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होता है। और आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर और अगले क्वेश्चन को देखते हैं भाई वो कौन सा मोस्ट इंपॉर्टेंट वाला है। ओके, तो मैं इसको इरेज करता हूँ और इसको भी इरेज कर देता हूँ।
हम्म हाँ जी, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो यहाँ पर हमें क्या दे रहा है, दी गई आकृति, फिर से आकृति हमें यहाँ पर दे रखी है। इसमें कह रखा है कि पीएस जो है, पीएस जो है कोण क्यूपीआर का समद्विभाजक है। भाई क्यूपीआर कौन सा है, क्यूपीआर मतलब ये पूरा कोण जो है, ठीक है, इसमें क्या रखा है कि जो क्यूपीआर का समद्विभाजक है वो पीएस है। यानी ये कहना चाहता है, क्या कहना चाहता है कि भाई ये कोण जो है वो इस कोण के बराबर है। लग तो नहीं रहा लेकिन कह रहा है तो मान लेना पड़ेगा। ओके, कि भाई ये कह रहा है कि भाई क्यूपीआर जो है, क्यूपीआर जो ये बड़ा कोण है, इसको पीएस जो है, पीएस वो समद्विभाजित करता है। तो समद्विभाजक है तो हम ऐसे लिखेंगे कि भाई ये भी एक्स का है <clears throat> और ये भी एक्स का है। चलो भाई ठीक है, लिख दिया हमने। उसके बाद क्या कहा गया है कि पीटी जो है, ये पीटी जो है वो लंब है आरक्यू पर। चलो ठीक है, ये 90 डिग्री का है, लंब है आरक्यू पे। उसके बाद क्वेश्चन में क्या रखा है, टीपीएस जो है, ये टीपीएस की बात करें तो टीपीएस यानी ये कोण जो है वो एक बटे दो है किसके भाई, तो क्यू और आर के, <clears throat> क्यू माइनस में आर के। ये भी करेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो सबसे पहले हम लिखते हैं दिया है, तो सबसे पहले देखते हैं भाई दिया है क्या, ठीक है, दिया है कि कंडीशन में यहां पर आते हैं तो यहां की बात करूं तो यहां पर हम देख सकते हैं कि भाई पहले दिया हुआ है हमें कोण बराबर कौन कौन सा, तो R P S, R P S बराबर में कोण क्यू पी एस, भाई ये दोनों हमें बराबर दे रखा है। चलो भाई ठीक है। उसके बाद और कुछ दिया हुआ है तो हाँ बिल्कुल लंब दे रखा है भाई, पी टी जो है वो लंब है क्यू आर के। चलो भाई ये भी चीज बराबर दे रखा है। उसके बाद हम आते हैं भाई सिद्ध करना है, सिद्ध करना है, ठीक है, सिद्ध करना है कि कंडीशन में आते हैं तो यहां पर हम क्या देख पा रहे हैं, तो भाई टीपीएस जो है वो क्या है भाई, कोण टीपीएस ये बराबर है एक बटे दो कोण क्यू माइनस में आर, भाई इसके बराबर है, ये हमें सिद्ध करना है। डन, चलो भाई ठीक है। अब इस पे आते हैं सिद्ध पे, कैसे सिद्ध होगा ये। ओके, तो यहां पर हम देख पा रहे हैं भाई क्या चीज, तो यहां पर सबसे पहले हम लेते हैं त्रिभुज पी टी क्यू ले लेते हैं, ठीक है भाई पी टी क्यू ले लेते हैं। और इसमें क्या करते हैं, इस कोण को, इस कोण को कुछ मान लेते हैं, मतलब इसको मैंने वाई मान लिया। चलो भाई इतनी सी बात कर ली हमने, इसको वाई मान लिया। अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो भाई कैसे सॉल्व होगा यहाँ पे, तो यहाँ की बात करें तो सबसे पहले हम त्रिभुज ले रहे हैं, त्रिभुज पी टी क्यू को हमने ले लिया, भाई कौन सा आ रहा है भाई पी टी क्यू, ये हमने ले लिया है। अब इसकी बात करें तो इसमें क्या आ रहा है, तो यहां पर हम देख सकते हैं, चलो कोई नहीं, यही ठीक है। इसमें हम बात करते हैं इसमें तीनों कोणों का योग 180 होगा, यानी कि हम कह सकते हैं कोण Q प्लस में कोण T, यानी कोण Q लिखा और प्लस में कोण T, T का नाम क्या है तो भाई पी टी क्यू है, और प्लस में हम बात करें तो भाई यहाँ पे आएगा टी पी क्यू आएगा, तो हम टी पी क्यू लिखते हैं, कोण टी पी क्यू लिखा और बराबर में 180 डिग्री, भाई यही होगा भाई त्रिभुज के तीनों कोणों का योग है, त्रिभुज के <coughs> तीनों कोणों का योग, ठीक है भाई, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 आ गया, डन। चलो भाई ठीक है, अब यहां पर हम क्या लिख सकते हैं, तो यहां पर मैंने लिखा भाई कोण Q जो है वो तो ठीक है, PTQ कितना है, तो PTQ को हमने देखा भाई PTQ ये तो 90 डिग्री का है, 90 का मतलब हम 90 लिख सकते हैं, तो हमने यहां पर लिखा कोण Q प्लस में ये 90 डिग्री आ गया, ठीक है। अगर मैं बात करूं TPQ की, तो TPQ कौन सा है, तो TPQ भाई ये वाला कोण TPQ है, ये तो है ही, लेकिन इस कोण को मैं कैसे लिख सकता हूं, तो क्या मैं इसको x माइनस में y लिख सकता हूं, यानी पूरे में से इसको घटा दिया जाए तो ये आएगा, ये आएगा, यानी कि मैं P T P Q को x माइनस वाई लिख सकता हूं, डन। तो ठीक है लिख देते हैं, यहां पर लिखा हमने x माइनस वाई बराबर में 180 डिग्री, भाई ये चीज आ गया। यहां से हम क्या करते हैं, यहां से x का मान निकालते हैं, तो x का मान क्या आएगा, तो x को यहीं रहने देते हैं, बाकी सबको दूसरी तरफ भेजते हैं, ठीक है। बाकी सबको दूसरी तरफ भेजेंगे तो क्या आएगा भाई, 180 डिग्री माइनस में 90 आएगा, ठीक है, और ये Q इस साइड आया माइनस Q, और Y उस साइड गया तो प्लस में Y आ रहा है, ठीक है भाई। 180 में से 90 गया तो X का मान आ गया हमारे पास 90 माइनस में Q और प्लस में Y, भाई ये आ गया समीकरण एक। चलो भाई ठीक है, समीकरण एक आ गया। दूसरे की बात करें तो दूसरा हमारे पास क्या है, तो त्रिभुज लेते हैं पी आर टी लेते हैं, त्रिभुज पी आर टी में <clears throat> भाई इसकी बात करें तो यहां पर हम देख सकते हैं कोण आर प्लस में कोण पी टी आर प्लस में तीसरा कोण कौन सा है, तो आर पी टी, इन तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होगा। भाई त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होगा, वो हमने लिख दिया यहाँ पे, और इसमें हम रीजन भी लिखते हैं यहाँ पर, तो क्या लिखेंगे भाई, भाई त्रिभुज के तीनों कोणों का योग, डन। चलो भाई ये लिख दिया हमने। अब इसमें इसके मान को लिखते हैं, मान क्या क्या चीजें हमारे पास, तो भाई कोण आर तो कोण आर, चलो, और पीटीआर की बात करें तो पीटीआर कितना है, 90 डिग्री का है, तो भाई इसको 90 डिग्री लिख देंगे, कोई दिक्कत नहीं। तो यहां हमने लिखा 90 डिग्री, ठीक है। और प्लस में आरपीटी की बात करें तो आरपीटी की बात करें तो यहां पर हम देख पा रहे हैं पूरा कोण हो रहा है, और पूरा कोण का मतलब एक्स और वाई दोनों जुड़ेगा तभी जाके तो पूरा होगा भाई, तभी पूरा होगा। तो यहां से हम लिख सकते हैं भाई ये क्या, एक्स प्लस में y, ठीक है, x प्लस में y आ गया, ये हमारे पास 180 डिग्री हो गया। अब यहां से हम x का मान निकालते हैं और x का मान निकालेंगे तब क्या आएगा, तो हमने देखा ये तो x आ गया, बाकी को उस तरफ भेजेंगे तो 180 माइनस में 90 माइनस में r और माइनस में y, भाई ये लिख दिया हमने, डन, भाई यही चीज होगा। अब यहां से हम लिख सकते हैं भाई x तो ठीक है, ये 180 में से 90 गया तो 90 ही बचा, ठीक है, माइनस में r है और माइनस में y है, और ये समीकरण दो आ गई, ठीक है, ये समीकरण दो आ गई, ये समीकरण एक आ चुका है। अब इन दोनों समीकरण को करेंगे हल, और वो कैसे हल होगा तो यहां देखिए भाई हमने क्या भाई क्या, एक मिनट, हम्म, इसमें लिखा हमने समीकरण एक तथा दो से, भाई यहां पे लिखा गया समीकरण एक तथा दो से क्या होगा, तो भाई समीकरण एक तथा दो की बात करें तो दोनों एक्स लेफ्ट वाले तो बराबर थे, भाई एक्स वाला इधर भी है, एक्स वाला इधर लेफ्ट बराबर है, तो भाई राइट भी बराबर होगा। राइट की बात करें तो क्या है, नब्बे माइनस क्यू प्लस में वाई, तो भाई यहां मैंने लिखा क्या भाई नब्बे माइनस क्यू प्लस में वाई, ये बराबर होगा नब्बे माइनस में आर माइनस में वाई, भाई यही है नब्बे माइनस आर माइनस में वाई, ये लिख दिया हमने, डन। अब यहां पर देखते हैं भाई इन सबको एक तरफ करते हैं कुछ, तो एक तरफ क्या करेंगे तो y को उठा के एक तरफ लाते हैं, तो y को उठा के इधर लाएंगे तो ये क्या हो जाएगा भाई दो वाई हो जाएगा, ठीक है भाई नब्बे से नब्बे कट जाएगा भाई, दोनों प्लस के इधर जाके माइनस होगा तो जीरो हो जाएगा, ठीक है भाई क्यू को उठा के इधर लाएंगे तो भाई ये आ रहा है हमारे पास क्यू, ठीक है, और भाई आर तो था ही यहाँ पे, ये ठीक है। यहां से हमने y लिखा और ये आ गया एक बटे में दो और ये आ गया हमारे पास q माइनस में r। और y का नाम क्या था भाई, y किसको माना था हमने, हम y की बात करें तो y हमने किसको माना था, y माना था हमने TPS को, जो कि यही था TPS यही था। तो हमने यहां पर लिख सकते हैं y को हमने लिख दिया है भाई ये था TPS और ये बराबर आ गया एक बटे दो कोण Q माइनस में R, भाई ये चीज आ गया भाई टीपीएस बराबर हो गया कोण एक बटे दो कोण क्यू माइनस में आर। क्या हमें यही याद करना था, तो हमने यहाँ पर देखा टीपीएस जो एक बटे दो क्यू माइनस आर यही याद करना था, और ये क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होता है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ये भी एक most important question है और इसकी भी रिविजन आपको करनी है, दोबारा से प्रैक्टिस जरूर करना है। और आज इसका भी स्क्रीनशॉट लीजिए और क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होता है। फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, अगले क्वेश्चन को देखते हैं भाई वो कैसा मोस्ट इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन है, चलो भाई देखते हैं। ओके हाँ जी, अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर देखा दी गई आकृति, जो ये आकृति आपको दिख रही है, जो जहाज सी आकृति दिख रही है, हवाई जहाज, नहीं हवाई जहाज नहीं है भाई, आकृति बस जस्ट ऐसी है। यहाँ पर देखो क्या है कि सिद्ध कीजिए कि x जो है वो किसके बराबर है, ये x किसके बराबर है, alpha plus beta plus gamma के बराबर है, ये हमें ज्ञात करना है। चलो भाई इसको याद करेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो सबसे पहले हम देखते हैं भाई क्या क्या चीज दे रखी है इसके अंदर। तो दिए हुए की बात दिया हुए में दे रखा है हमें क्या भाई, तो यहां हमें दे रखा है एक आकृति दे रखी है, तो हमने देखा भाई आकृति ए बी सी डी में भाई इस आकृति में हमें बस कुछ ज्यादा नहीं दे रखा, बस सब कोणों के नाम दे रखे हैं। नाम क्या दे रखे हैं, तो भाई कोण ए जो है, ये कोण ए जो दे रखा है इसे अल्फा दे रखा है, कोण बी जो दे रखा है इसे बीटा दे रखा है, <coughs> और कोण सी जो है उसे भाई गामा दे रखा है, ठीक है। और भाई बात करें प्रतिवर्ती कोण डी, भाई डी का प्रतिवर्ती, प्रतिवर्ती का मतलब क्या होता है, नहीं प्रतिवर्ती नहीं है तो नॉर्मल कोण है, प्रतिवर्ती नहीं चाहिए हमें। प्रतिवर्ती क्या होता है ये समझिए, तो ये होता है भाई जब हम पीछे वाला कोण मिला, पीछे वाला कोण जब लिखते हैं तो उसे प्रतिवर्ती कहा जाता है। फिलहाल ये आगे वाला ही कोण है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। यानी कि हमें यहाँ पर दे रखा है कि कोण डी जो है वो हमें एक्स डिग्री का दे रखा है, भाई इतनी बात तो हमें दे रखी है। ज्ञात क्या करना है, ज्ञात नहीं हमें सिद्ध क्या करना है, तो सिद्ध की बात करें, सिद्ध करना है तो यहां की बात करें तो यहां हमें दिया हुआ है कि x जो है भाई, जो x है हमारे पास ये बराबर है अल्फा प्लस बीटा और प्लस में गामा, इन तीनों के योग के बराबर तो x है, ये हमें याद करना है। तो भाई बिल्कुल करेंगे। अब इसको करने के लिए करना पड़ेगा एक छोटा छोटी सी रचना, रचना करते हैं भाई। रचना में क्या किया गया, तो रचना में एक लाइन हमने ज्वाइन की है, और वो भी लाइन कैसे ज्वाइन करेंगे तो हम बताएं यहां पर, एक मिनट, हम्म यहां से बी से हम एक रेखा खींचेंगे इस तरीके से और इसको आगे तक बढ़ा के लेके चले गए, ठीक है। और इसको हमने ले लिया बी डी और ई लिख दिया इसको, ठीक है, ये ई लिख दिया, डन। तो यहां पर हम लिख सकते हैं भाई रचना में हमने किसको ज्वाइन किया गया किया है, तो हम कह सकते हैं भाई बी डी को ई तक बढ़ाया, भाई ये कर दिया गया रचना में, डन। तो ये चीज आ गया। अब इसको करते हैं भाई सिद्ध। अब ये इसकी मदद से कैसे सिद्ध होगा, ठीक है। सिद्ध की बात करते हैं तो सिद्ध में हम यहां देख सकते हैं, क्या देख सकते हैं कि भाई ये दो हिस्सों में बट गया, ये दो हिस्सों में बट गया, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है कि दोनों आधे आधे बटे हैं, यानी कि समद्विभाजित कर रहा है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। बस इसने कहा है दो हिस्सों में बटे हैं, डन, ठीक है भाई। अब यहां पर हम बात करें तो इसको अगर मैं मानता हूं, इसको अगर मैं y मानूं तो ये कितना होगा, तो ये होगा भाई बीटा माइनस वाई होगा, भाई यही होगा, ठीक है। या फिर हम ना मान के सिर्फ नाम ही लिख लेते हैं इसको, ठीक है, इसका नाम वगैरह लिख लेते हैं बस। नाम भी क्या लिखेंगे, तो भाई मैंने यहां पर लिखा क्या कि भाई हमने लिखा यहां पर त्रिभुज, कौन सा वाला, तो ऊपर वाले त्रिभुज की बात करें ए बी डी में त्रिभुज आते हैं, त्रिभुज ए बी डी में भाई इस त्रिभुज की बात करें तो इस त्रिभुज के अकॉर्डिंग कहा जाए इस त्रिभुज के अकॉर्डिंग कहा जाए तो क्या ये बाह्य कोण होगा? तो भाई बिल्कुल बाह्य कोण होगा। तो इन दोनों कोणों का योग इसके बराबर होगा, तो भाई बिल्कुल होगा। तो हम यहां पर लिख सकते हैं कोण ए डी ई, भाई मैंने लिखा कोण ए डी ई जो है ये बराबर होगा भाई कोण ए के, ठीक है, प्लस में कोण बी के पास, बी का नाम क्या है तो कोण ए बी और डी, भाई इसके योग के बराबर होगा, भाई बिल्कुल होगा। यानी इसको लिख सकते हैं ए डी ई क्या है, तो ए डी ई तो भाई यही चीज है, ए डी ई है, और ये हमें अल्फा दे रखा है और ये हमें ए बी डी, भाई इतना ही दिया हुआ है। इसका रीजन हम लिख देते हैं जस्ट क्या, तो ये आ जाएगा भाई बाह्य कोण, लिख दिया हमने बाह्य कोण, ठीक है भाई, ये चीज हो गया। उसके बाद की बात की जाए तो क्या है, तो ये तो हमारे यहाँ पर हो चुका है। अब बात करते हैं नीचे वाले त्रिभुज के, नीचे वाले त्रिभुज से क्या होगा, तो हम नीचे वाले त्रिभुज पर जब आते हैं तो यहां हमने लिखा भाई क्या कि भाई त्रिभुज क्या नाम है भाई सी बी डी, त्रिभुज सी बी डी में, ठीक है भाई, त्रिभुज सी बी डी में की बात करें तो यहां से हम देखेंगे तो क्या ये बाह्य कोण नहीं हो रहा इस त्रिभुज का, तो भाई बिल्कुल हो रहा है। तो इसमें हम क्या लिख सकते हैं भाई, कोण C D E, C D E जो है ये बराबर होगा कोण सी के और प्लस में कोण सी बी डी के, भाई यही होगा। भाई ये कोण और ये कोण, इन दोनों कोणों को अगर जोड़ा जाए तभी ये कोण आएगा, तो भाई यही लिखा हमने। और इसका रीजन भी क्या है, तो भाई बाह्य कोण, तो ये भी लिखा हमने क्या आएगा बाह्य कोण, ठीक है भाई, बाह्य कोण आ गया, डन। उसके बाद हम बात करते हैं तो अगला क्या है, तो अगले में हम यहां पर देखते हैं, तो अगले में हमने यहां पर देखा तो यहां पर मैं इसको जस्ट लिख देता हूं पहले सी डी ई जो है और बराबर में सी कोण जो है उसको गामा लिखा, ठीक है, और प्लस में सी बी डी उसको सी बी डी ही रहने दिया, ठीक है भाई। ये हमारा समीकरण एक था और ये समीकरण दो था। चलो भाई ये चीज आ गया। अब मैं क्या दोनों समीकरण को जोड़ सकता हूं, तो भाई बिल्कुल जोड़ सकते हैं, इतनी फ्रीडम तो है हमें। भाई हमने लिखा समीकरण एक तथा दो को जोड़ा गया, ठीक है भाई, जोड़ देते हैं। जोड़ेंगे तो क्या होगा, लेफ्ट वाला लेफ्ट से जुड़ेगा, यानी मैंने लिखा ए डी ई प्लस में सी डी ई, भाई कोण हमने लिखा भाई कोण ए डी ई प्लस में कोण सी डी ई, भाई इन दोनों का योग जो होगा वो राइट वाले दोनों को जोड़ना पड़ेगा। तो राइट में क्या है, अल्फा और गामा है, तो इसको जोड़ा हमने <coughs> भाई यहां लिखा भाई अल्फा प्लस में गामा लिखा, ठीक है, और प्लस में क्या आ रहा है भाई, प्लस में ए बी डी और ए बी डी है और सी बी डी है, यहां लिखा हमने भाई कोण ए बी डी प्लस में कोण सी बी डी है। ठीक है भाई, ये चीज आ गया। अब यहाँ पे देखिए ए डी ई और सी डी ई जोड़ेंगे तो क्या होगा, तो यहाँ देखते हैं भाई ए डी ई और सी डी ई जोड़ेंगे तो दोनों मिलके तो एक्स आ रहा है, एक्स आ रहा है भाई, बिल्कुल एक्स आ रहा है। तो हमने यहाँ पर लिखा भाई ये दोनों मिलके आ गया एक्स डिग्री। ठीक है, इधर की बात की जाए तो अल्फा प्लस में गामा तो है ही। अब ए बी डी और सी बी डी क्या होगा, <coughs> जैसे यहाँ देख पा रहे हैं ए बी डी और सी बी डी मतलब ये दोनों कोण जुड़ रहे हैं। अब ये दोनों कोण जुड़ेंगे तो पूरा तो बीटा ही आ जाएगा। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं भाई ये आ गया बीटा, इन दोनों को जोड़ा बीटा आ गया। क्या हमें यही सिद्ध करना था? तो भाई यहाँ देखा हमने तो x बराबर अल्फा बीटा गामा, तो भाई यही सिद्ध करना था, x बराबर में अल्फा बीटा गामा, आगे पीछे लिख दो कोई बात नहीं है। तो ये आ गया हमारे पास, तो हम इसको लिख सकते हैं कि भाई ये इति सिद्धम, सिद्ध हो चुका है, डन। तो इसका आप स्क्रीनशॉट लीजिए। ये क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होता है और ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, तो इसकी भी प्रैक्टिस आपको करनी है दोबारा से। ओके, तो भाई यहाँ पर आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया है। फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर और अगले क्वेश्चन में देखते हैं भाई मोस्ट इंपॉर्टेंट वाला वो कौन सा क्वेश्चन है। तो चलो मैं इसको इरेज करता हूँ और आते हैं अगले क्वेश्चन पे। हाँ जी, अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ हमें दे रखा है एक्स वाई जेड में, जैसे कि आप देख पा रहे हो एक्स वाई जेड ये त्रिभुज है, इसमें कोण एक्स जो है वो बहत्तर डिग्री का है जो कि हमें दिख रहा है वहां पे, ठीक है। और X Z Y, X Z Y यानी पूरा कोण जो है ये छियालीस डिग्री का है, डिग्री का है, ये भी ठीक है। उसके बाद क्या रखा है, यदि वाई ओ और जेड ओ, वाई ओ और जेड ओ क्रमशः एक्स जेड वाई के कोण, इन दोनों कोणों को समद्विभाजक है। भाई समद्विभाजक का मतलब क्या हो रहा है कि भाई एक्स वाई जेड की बात करें, एक्स वाई जेड इसका समद्विभाजक मतलब ये कोण इसके बराबर है, यानी दोनों को मैं एक्स लिख सकता हूँ, ठीक है। उसके बाद और क्या दे रखा है भाई, जेड ओ, जेड ओ जो है ये भी इसका समद्विभाजक है, और समद्विभाजक होने का मतलब क्या होगा कि भाई ये टोटल छियालीस का है तो इधर ये तेईस का होगा और ये इधर ये भी तेईस का होगा, ठीक है, ये चीज हमें दे रखी है। ओके भाई, तेईस का इधर, तेईस का इधर, ये चीज हमें दे रखा है, ठीक है। अब इसने ये कहा है कोण O Y Z, O Y Z यानी इस एक्स का मान हमें ज्ञात करना है, तथा Y O Z, Y O Z मतलब इसका भी मान हमें ज्ञात करना है, इन दोनों का मान हमें ज्ञात करना है। ओके चलो भाई बिल्कुल ज्ञात होगा, देखते हैं भाई कैसे ज्ञात होगा। तो सबसे पहले लिखेंगे दिया है, भाई दिया है कि कंडीशन में सबसे पहले आएंगे भाई क्या क्या चीज दे रखा है। तो देने की बात करें तो यहां पर हमने देखा भाई त्रिभुज, त्रिभुज एक्स वाई जेड में, एक्स वाई जेड में भाई इसमें हमें दे रखा है कि कोण एक्स जो है वो बहत्तर डिग्री है, ठीक है भाई, कोण एक्स जो है वो बहत्तर डिग्री है। और दूसरी बात करें कोण एक्स जेड वाई जो है वो छियालीस डिग्री है, ठीक है भाई, ये छियालीस डिग्री की बात कर रहे हैं। उसके बाद ही भाई इसने समद्विभाजक किया गया है, वाई ओ जो इसका समद्विभाजक है और ओ जेड जो है वो इसका समद्विभाजक है, भाई ये दोनों समद्विभाजक हैं। इसका मतलब हम इन कोणों को भी बराबर लिख सकते हैं, तो भाई बिल्कुल लिखेंगे भाई एक्स वाई ओ जो है हम लिखेंगे यहाँ पे भाई कोण एक्स वाई ओ जो है वो बराबर होगा जेड वाई ओ के, जेड वाई ओ के बराबर होगा। ठीक है भाई, ये बात होगी। और किसके क्या बराबर है, तो भाई ये दोनों कोण भी आपस में बराबर है, और कितना होगा भाई, ये तो आधे आधे छह तेईस तेईस ही होंगे भाई, बिल्कुल। तो हम इसको लिखते हैं भाई ओ जेड एक्स जो है, ओ जेड एक्स जो है बराबर में है क्या, ओ जेड वाई, और ये दोनों हो जाएंगे तेईस डिग्री के, ये इतना हमें दिया हुआ है। डन, चलो भाई ठीक है। अब इसके बाद हम आते हैं इसमें क्या कि भाई क्या ज्ञात करना है हमें, तो हम लिखते हैं भाई ज्ञात करना है, ज्ञात करना है की कंडीशन में आते हैं। तो यहां की बात करें भाई ज्ञात करना है में, तो यहां पर हम लिख सकते हैं O Y Z, O Y Z जो है और वाई ओ जेड, इन दोनों को हमें ज्ञात करना है, यानी कोण ओ वाई जेड ये ज्ञात करना है और कोण वाई ओ जेड भाई इसको हमें ज्ञात करना है। भाई ये दोनों चीजों को हमें ज्ञात करना है। डन, चलो भाई ठीक है। इसके बाद हम आते हैं इसमें किसमें, तो इसमें आते हैं हल में। भाई हल की बात करते हैं, हल में कैसे होगा, तो यहां हम बात करते हैं तो त्रिभुज हमने लिया त्रिभुज एक्स वाई जेड में, तो यहां पर लिखते हैं हम त्रिभुज एक्स वाई और जेड में भाई इस त्रिभुज की बात करते हैं। तो यहां पर हम देख सकते हैं भाई एक्स कितना है बहत्तर, तो हम चलो हम तीनों कोण को लिखते हैं पहले भाई, कोण एक्स प्लस कोण वाई प्लस में कोण जेड, इन तीनों का योग जो होगा वो 180 डिग्री होगा। और इसका रीजन हम लिख सकते हैं कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग, भाई लिखा त्रिभुज के तीनों कोणों का योग, भाई त्रिभुज के तीनों कोणों का योग जो है वो 80 डिग्री है, मतलब 180 डिग्री है, वो हमने लिख दिया। डन, इसमें तो कोई दुविधा नहीं। चलो भाई ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं भाई एक्स, एक्स की बात करें तो एक्स कितने डिग्री का है, तो बहत्तर डिग्री का, तो हमने यहां पर लिखा ये बहत्तर डिग्री का है। एक मिनट, हम्म, एक्स को लिखा हमने ये बहत्तर डिग्री का है, ठीक है। प्लस में y की बात करें तो y कितना है, तो y हम देख पा रहे हैं टू एक्स है, तो हम इसको लिख सकते हैं y जो आ रहा है वो टू एक्स आ रहा है, ठीक है। प्लस में z की बात करें तो वो कितना है, तो z तो हमारा छियालीस डिग्री का पूरा था, तो हमने इसको लिखा ये 46 डिग्री, छियालीस डिग्री आ गया, ये बराबर में आ गया 180 डिग्री, ठीक है भाई, ये चीज आ चुका है। अब यहां पर देखेंगे दो एक्स तो ठीक है, ये दो एक्स तो ठीक है भाई, इसमें बहत्तर और छियालीस को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, तो सात चार ग्यारह आएगा, मतलब कि 110 आ रहा है और 118 आ रहा है। तो हम ये क्या करेंगे, इसको उठाकर दूसरी साइड माइनस कर देंगे, 180 माइनस में 118 डिग्री, भाई ये चीज़ आ गया। भाई 180 में से 118 डिग्री को माइनस किया, अब जो भी है वो दो एक्स के बराबर है। डन। तो इसको जब हम माइनस करेंगे तो 180 में से 18 माइनस करेंगे तो ये आ रहा है बासठ डिग्री, और यहां से हम देख सकते हैं दो एक्स बराबर में कितना आ गया, तो ये बासठ डिग्री आ गया। और एक्स के मान की बात करें तो बासठ बटे में दो आएगा, जिसे काटने पर ये इकतीस डिग्री आ जाएगा।
भाई ये काटने पर क्या आ रहा है, इकतीस डिग्री। दो से मैंने जैसे इसे काटा इकतीस डिग्री आ चुका है। तो यही कर रहे हैं भाई, इन दोनों को सात और चार ग्यारह और एक सौ और छः और दो आठ, यानी एक सौ अट्ठारह को माइनस किया और हमारे पास इकतीस डिग्री आ चुका है। ठीक है, चलो तो यहाँ पर हमने देखा कि भाई ये आ गया एक्स इकतीस डिग्री का, ठीक है, और ये भी इकतीस डिग्री का आ गया। ओके, क्वेश्चन में क्या कहा था, क्वेश्चन में क्या कहा था, ओ वाई जेड निकालना है। ओ वाई जेड, क्या ये एक्स ही नहीं है? तो भाई बिल्कुल है। तो यहां पे लिखेंगे तब कोण ओ वाई जेड, ये जो हमने एक्स माना हुआ था और ये कितना है इकतीस डिग्री, और ये पहला तो आंसर निकल गया पहले वाले का। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट की बात करते हैं, वाई ओ जेड की बात करते हैं, ये कितना आएगा। तो इसके लिए हम देखते हैं भाई त्रिभुज वाई ओ जेड में, भाई ये त्रिभुज हमारे पास है वाई ओ जेड, इसमें देखा जाए तो इसमें तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी होगा। तो यहां पर हम लिख सकते हैं कोण ओ प्लस में एक्स प्लस में इसकी बात करें तो ये क्या है भाई O Z Y, O Z Y यही कोण है, इन तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी डिग्री होगा। ठीक है, इसमें भी हम लिख देते हैं भाई रीजन वही आएगा कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग, तीनों कोणों का योग, ठीक है भाई, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी आ रहा है। डन। अब यहां पर देखते हैं भाई कोण ओ हमें नहीं पता, ओ का ही नाम नहीं, मान निकालना है क्योंकि वाई ओ जेड वही ओ है, तो हम इस ओ को लिख सकते हैं क्या भाई, इसको लिख सकते हैं कोण वाई ओ जेड प्लस में, प्लस की बात करें तो यहां पर एक्स और एक्स का मान कितना है इकतीस डिग्री, तो हम इसको इकतीस लिख सकते हैं। तो भाई यहां पर हमने लिखा है इकतीस डिग्री, ठीक है, प्लस में क्या आ रहा है, तो प्लस में आ रहा है भाई O Z Y, O Z Y ये कितने का है तेईस डिग्री का, तो इसको भी तेईस लिखा जा सकता है। तो यहां पर हमने लिखा है तेईस डिग्री है, ठीक है, और बराबर में एक सौ अस्सी डिग्री आ गया। चलो भाई ठीक है, बराबर में एक सौ अस्सी डिग्री आ चुका है। अब भाई तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी है, तो यहाँ पर हमने देखा क्या कि भाई इन दोनों को जोड़ के उस साइड माइनस कर देंगे। तो हमने लिखा भाई वाई ओ जेड बराबर में इसको जोड़ा, तीन दो पाँच चौवन डिग्री आएगा, उधर जाके माइनस करेंगे एक सौ अस्सी माइनस में चौवन डिग्री, ठीक है। अब इसको जब मैं माइनस करता हूं तो ये आ रहा है एक सौ छब्बीस डिग्री आ रहा है, और ये है हमारे पास वाई ओ जेड, <coughs> भाई वाई ओ जेड जो आ रहा है वो एक सौ छब्बीस डिग्री आ चुका है। डन। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो और इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ये भी क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त होता है और ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन था। ओके, तो इसकी भी रिवीजन करनी है, तो आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया है। फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और अगले क्वेश्चन को देखते हैं भाई वो किस टाइप का है। चलो भाई ठीक, मैं इसे इरेज करता हूं और आते हैं नेक्स्ट पे।
हाँ जी, अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ दिया हुआ है दी गई आकृति में पी क्यू परपेंडिकुलर लंब है किस पर, पी एस पर। भाई पी क्यू जो है वो पी एस पर लंब है, मतलब ये 90 डिग्री का कोण हमें दे रखा है, ठीक है। उसके बाद दे रखा है पी क्यू और एस आर, मतलब ये पी क्यू और ये एस आर ये आपस में समांतर है, जैसा कि हमने देखा, चलो ठीक है। उसके बाद दे रखा भाई एस क्यू आर जो है, एस क्यू आर कौन सा, तो एस क्यू आर ये 28 डिग्री का कोण है, ठीक है। Q R T, Q R T ये हमारा पैंसठ डिग्री का कोण है, ये भी ठीक है। अब इसने कहा है एक्स वाई का मान हमें ज्ञात करना है, यानी ये एक्स है और ये वाई है, इन दोनों का मान हमें ज्ञात करना है। भाई करेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। चलो भाई करते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर हम देखते हैं भाई क्या, तो यहाँ पर हमने देखा भाई सबसे पहले दिया है, ठीक है, दिया है कि कंडीशन में आते हैं तो यहाँ पर हम क्या देख सकते हैं, तो यहाँ पर देख सकते हैं भाई आकृति के अंदर पी क्यू जो है वो लंब है भाई पी एस पर, ठीक है, और पी क्यू जो है वो समांतर है भाई एस आर के। भाई पी क्यू जो है वो लंब है पी एस पर जो 90 डिग्री का था, उसके बाद पी क्यू और एस आर समांतर है, ये भी लिख दिया, और साथ में जो दो कोण बराबर दे रखे हैं क्या है, एस क्यू आर जो है वो बराबर दे रखा है 28 के, और क्यू आर टी जो है <coughs> ये हमें दे रखा है पैंसठ डिग्री का। भाई ये तो इतनी चीजें हमें दे रखी है, डन, चलो भाई ठीक है। उसके बाद हम आते हैं किस पे, तो उसके बाद हमने आया भाई, हम आते हैं दिया है के बाद आ, ज्ञात करना है, ज्ञात ही करना है ना, हाँ ज्ञात करना है। तो ज्ञात करना है कि कंडीशन में यहां पर आते हैं तो यहां पर हम लिख सकते हैं, यहां पर हमने लिखा भाई ज्ञात करना है कि कंडीशन में, तो हमें x और y का मान हमें ज्ञात करना है, तो हम यहां पर लिखेंगे x का मान कितना है और y का मान कितना है, ये दो चीज हमें ज्ञात करनी है। चलो भाई ज्ञात करते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। इसमें आते हैं किस पे भाई, हल पे आते हैं, ठीक है। हल में जब यहां पर आते हैं तो यहां पर हम क्या देखते हैं, तो यहां पर हम देख रहे हैं कि सबसे पहले त्रिभुज क्यू आर एस की बात करते हैं, त्रिभुज क्यू आर एस की। तो भाई यहां आते हैं त्रिभुज, एक मिनट, त्रिभुज क्यू आर एस में भाई इस त्रिभुज की बात करें तो क्या इस त्रिभुज के लिए क्यू आर एस त्रिभुज के लिए क्या ये बाह्य कोण नहीं हो गया, और ये कोण इसके और इसके योग के बराबर होगा? भाई होगा, भाई बिल्कुल होगा। तो यहां पर हम लिख सकते हैं कोण क्या नाम है भाई, Q R T, Q R T ये बराबर है किसके, तो ये है Q S R, Q S R plus में आर क्यू एस, भाई ये बराबर है। भाई हम यहां देख पा रहे हैं भाई क्यू एस आर है और आर क्यू एस है, भाई इन दोनों के योग के बराबर हो जाएगा क्यू आर टी। डन, चलो भाई ठीक है। अब यहां पर क्यू आर टी की बात करें तो ये पैंसठ डिग्री हमें दे रखा है, इसका रीजन भी लिखना है। रीजन क्या लिखेंगे, तो भाई वही बाह्य कोण, ठीक है भाई, बाह्य कोण लिख दिया। अब इसके बाद हम आते हैं इसमें, तो यहाँ पर क्यू आर टी की बात करें, क्यू आर टी कितने का है, तो पैंसठ डिग्री का है, तो पैंसठ लिखा हमने, ठीक है। बराबर में क्यू एस आर की बात करें, क्यू एस आर की बात करें, ये हमें नहीं पता है, इसको हम लिखेंगे। और उसके बाद आता है भाई हमारे पास क्या, R Q S, R Q S की बात करें तो ये कितना है, तो ये 28 डिग्री है। चलो ठीक है, इस 28 को उठा के इस साइड लेके आएंगे तो भाई क्या आ रहा है हमारे पास, तो पैंसठ माइनस में 28 डिग्री बराबर में क्यू एस आर आ रहा है। चलो भाई ठीक है, भाई पैंसठ में से 28 है, 25 नहीं 28 है, ठीक है, ये आ गया। भाई पैंसठ में से 28 डिग्री को माइनस करेंगे तो कितना आ रहा है, तो पैंसठ में से अगर 25 माइनस करता हूं तो ये 40 आएगा और 5 3 8 3 और मतलब कि सैंतीस डिग्री आ रहा है। तो हमने यहाँ पर लिखा भाई इस अकॉर्डिंग हमारे पास क्यू एस आर जो है ये सैंतीस डिग्री का आ गया, ठीक है भाई, ये सैंतीस डिग्री का आ चुका है। जैसे कि हमने देखा भाई पैंसठ में से अगर 25 को अगर माइनस कर दूं तो बचेगा 40, और लेकिन ये 25 3 28 3 एक्स्ट्रा माइनस करना है, मतलब 40 में से 3 और घटा दो, सैंतीस डिग्री आ गया, कोई दिक्कत नहीं। चलो भाई ठीक है, सैंतीस डिग्री हमारे पास ये आ गया, ओके। अब हम यहाँ पर क्या देख पाते हैं, तो यहाँ पर ये देखते हैं भाई ये रेखा इसके समांतर थी, ठीक है, और बीच में एक लंब खींचा गया जो दोनों रेखाओं को काट रहा है। इसका मतलब इन दोनों कोणों का योग भी 180 होगा, जिसे हम कहते हैं भाई सह अंतः कोण कहते हैं, को इंटीरियर एंगल कहा जाता है। तो भाई ये लिख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिखा भाई क्या, <coughs> कोण P प्लस में कोण S जो है इसका योग 180 डिग्री होगा, और ये क्यों होगा, तो ये इसलिए होगा कि भाई इसमें हम रीजन में लिख सकते हैं सह अंतः कोण है, सह अंतः कोण। भाई हम इस पे देख पा रहे हैं दो समांतर रेखाएं बीच में एक रेखा काट रही है, तो अंदर वाले दोनों कोणों का योग 180 होता है। डन, ठीक है। भाई P की बात करें, P कितना है, तो P तो 90 डिग्री का था ही पहले से, तो हमने इसको लिखा भाई 90 डिग्री। S की बात करें तो S कितना है, तो Y प्लस सैंतीस, ठीक है भाई, Y प्लस सैंतीस डिग्री आ गया, बराबर में 180 डिग्री आ गया। चलो भाई ठीक है, ये आ गया हमारे पास। अब यहां से मैं y को ज्ञात करता हूं <coughs> तो ये कितना आ रहा है, 180 माइनस में इसको जोड़ के साइड माइनस करेंगे तो 9 3 12 127 डिग्री, ठीक है, और इसको माइनस किया तो ये तिरपन डिग्री आ रहा है। <coughs> यहां से हम देख पा रहे हैं ये y हमारा कितना आ गया, तिरपन डिग्री आ चुका है, इसमें तो कोई दुविधा नहीं भाई, इसमें कोई दुविधा नहीं, ये तिरपन डिग्री आ गया, डन, ठीक है। अब यहां पर हम देखते हैं त्रिभुज पी क्यू एस की बात करते हैं, त्रिभुज पी क्यू एस में, क्योंकि हमें x भी तो निकालना है, तो x के लिए देखते हैं भाई क्या है। तो हमने यहां पर लिया भाई त्रिभुज पी क्यू एस में, तो इसमें हम देख सकते हैं कोण P प्लस में, प्लस में क्या आएगा भाई, भाई कोण P प्लस में कोण पी एस क्यू, भाई पी एस क्यू यानी कि Y की बात कर रहे हैं, यानी Y प्लस में X, और इन तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होगा। और जो कि हम रीजन में लिख सकते हैं क्या कि भाई त्रिभुज के तीनों कोणों का योग, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 है। और इसमें हम देख पा रहे हैं कि भाई कोण P तो 90 डिग्री का था, ठीक है, कोण Y जो है, Y क्या है भाई, Y का मान हमने तिरपन डिग्री निकाला है तो ये भी लिखते हैं भाई, ये तिरपन आ गया, ठीक है। और इसके बाद बात करें तो ये यहां पर आ रहा है x बराबर 180 डिग्री, ठीक है। यहां से x का मान <coughs> मान निकालते हैं, इनको जोड़ के उस साइड माइनस करेंगे तो भाई 180 माइनस में 143 डिग्री होगा। अब इसको लिख सकते हैं भाई सैंतीस डिग्री, भाई ये चीज़ आ गया। भाई एक तो तरीका ये हो गया x निकालने का, एक और तरीका था उससे भी आपका निकल जाता कि हम यहाँ पे त्रिभुज के तीनों कोणों का योग करके 180 करके ही निकाल रहे हैं, ठीक है। या फिर आप इसके साथ इसको रिलेट कर सकते थे क्योंकि ये इसके समांतर है तो ये अंतः एकांतर कोण बराबर होते हैं, तो आप इसमें डायरेक्ट सैंतीस को इसके बराबर कर सकते थे, कोई दिक्कत नहीं, आप दोनों में से कोई भी मेथड अपना सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर ये क्वेश्चन भी समाप्त होता है जिसमें आपने देखा भाई ये हमने बिल्कुल बेहतरीन तरीके से करवा दिया है। तो अब आप इसका भी स्क्रीनशॉट <coughs> शॉट ले लीजिए और इसका भी, और फिर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओके, चलो भाई। ओके, तो आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो प्रश्न नंबर 12 है और इस बारहवें क्वेश्चन को देखते हैं भाई इसमें क्या है। तो यहां पर हम देख पा रहे हैं दी गई आकृति जो हमें सामने दिख रही है आकृति, इसमें भाई यदि रेखाखंड ए बी सी डी ऊपर प्रतिच्छेद करते हैं, यानी ए बी और सी डी ऊपर एक दूसरे को काट रहे हैं, चलो अच्छी बात है। अब इसमें कहा गया है कि कोण ओ ए डी, ओ ए डी कौन सा है भाई, ओ ए डी ये है अस्सी डिग्री का, चलो ठीक है। O D A, O D A की बात करें तो ये है पचास डिग्री का, और ओ सी बी, ओ सी बी ये हमें दे रखा है चालीस डिग्री का। अब हमें ओ बी सी ज्ञात करना है, मतलब ये ज्ञात करना है, तो ये कितने का होगा। तो आप सोचोगे सर ये हम क्या करते हैं, इसको अंतर एकांतर कोण से बराबर कर देते हैं, बात खत्म करते हैं, ठीक है। तो भाई ये सिर्फ तब पॉसिबल है जब ये रेखा इसके समांतर है। अब बोलोगे सर, सर लग तो रही है समांतर, तो लगने से नहीं होता, इसमें हमें करना पड़ेगा भाई ये चीज़ पूरी गिवन, मतलब हमें दी नहीं होनी चाहिए या फिर कंफर्मेशन इसके होनी चाहिए कि भाई दोनों समांतर है, तब हम ये रूल अप्लाई कर सकते हैं कि ये अंतर एकांतर कोण से बराबर है। ऐसे नहीं कर सकते, लगने से कुछ नहीं चलता, लगने से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। आपको वो चीज़ दी हुई होनी चाहिए जो कि नहीं दे रखी, तो भाई कुछ और करना पड़ेगा। तो भाई देखते हैं क्या करते हैं इसमें। तो यहाँ पर आते हैं, सबसे पहले दिया है, दिया है लिखा, इसमें हम देख सकते हैं भाई आकृति में ए बी, भाई हमने क्या देखा भाई ए बी और सी डी जो ऊपर प्रतिच्छेद कर रहे हैं, उसके साथ हमें दे रखा है ये कोण, भाई कोण ओ ए डी <coughs> ये हमें अस्सी डिग्री का दे रखा है, ठीक है भाई। और उसके बाद कोण ओ डी ए, ये हमें 50 डिग्री का दे रखा है, चलो ठीक है। और उसके बाद कोण ओ सी बी, ये हमें <coughs> 40 डिग्री का दे रखा है, चलो भाई ठीक है, ये चीज हो गया। उसके बाद हम आते हैं किस पे, तो इसके बाद हमने लिखा भाई क्या ज्ञात करना है, तो ज्ञात करना है, ठीक है, ज्ञात करना है कि कंडीशन में आते हैं, तो यहां हमें दे रखा है भाई ओबीसी को ज्ञात करना है, ओबीसी कोण ज्ञात करना है, मतलब ये वाले कोण की बात करें, ये एक्स मैंने लिख दिया, इस एक्स का मान हमें ज्ञात करना है। चलो भाई करेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो यहां आते हैं इसमें हल में, तो हल की बात की जाए तो यहां पर अगर ये दो कोण दिए हुए हैं तो क्या मैं इस कोण को निकाल सकता हूं? तो भाई बिल्कुल निकाल सकते हैं। कैसे? तो तीनों कोणों का योग 180 होता है, उससे हम इसको निकाल सकते हैं। तो यहां पर हम क्या लिखेंगे, तो यहां पर हमने लिखा भाई हल के अंदर त्रिभुज ए ओ डी में, भाई त्रिभुज ए ओ डी में की बात करते हैं, तो ए ओ डी में की बात करते हैं, तो यहां पर आप देखोगे तीनों कोणों का योग कितना होगा, तो यहां पर मैंने लिखा कोण ए प्लस में कोण डी प्लस में कोण ए ओ डी, भाई तीन कोण ये हैं, इन तीनों कोणों का योग 180 डिग्री आएगा। भाई हमने देखा 1 2 3, इन तीनों कोणों का योग 180 डिग्री आ चुका है। डन, चलो ठीक है। इसको हमने साथ में लिख दिया, क्या है भाई, इसको लिख दिया भाई दिया है, दिया है नहीं, इसको लिखेंगे क्या, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग, भाई त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री हमने लिख दिया, इसमें तो कोई दुविधा नहीं। चलो भाई ठीक है। उसके बाद और क्या करते हैं, तो इसके बाद की बात करें तो भाई ए और डी का मान लिख देंगे। ए और डी का मान कितना है, 80 और 50। तो हमने यहां पर लिखा ये भाई 80 डिग्री है, ये 50 डिग्री है, प्लस में हमारे पास आ रहा है ए ओ डी, तो इसको हमने लिखा ए ओ डी बराबर में 180 डिग्री है। चलो भाई ठीक आ गया। ए ओ डी का मान निकालेंगे तो कितना आ रहा है, तो भाई ए ओ डी जो है ये आएगा हमारे पास 180 डिग्री, और ये 8 5 13 130 डिग्री को इस साइड लाके घटा देंगे, भाई 130 डिग्री को घटा दिया हमने। ओके, जैसे हमने 180 में से 130 को घटाया और हमारे पास आ रहा है 50 डिग्री। चलो भाई ठीक है, ये 50 डिग्री आ चुका है, जिसको हमने लिख दिया कोण ए ओ डी, भाई ये 50 डिग्री आ गया। डन, ये हमारा 50 डिग्री आ चुका है, यानी मैं लिख सकता हूं कि ये भी 50 डिग्री का है। ठीक है, अब ये बताइए क्या ये कोण और ये कोण आपस में बराबर होंगे? तो भाई बिल्कुल होंगे। क्यों? शीर्षाभिमुख कोण, भाई बिल्कुल शीर्षाभिमुख कोण आएगा। तो हम यहां पर लिखते हैं भाई कोण ए ओ डी बराबर में हुआ कोण सी ओ बी, और इसको हम लिखेंगे क्या, तो ये आएगा शीर्षाभिमुख कोण, शीर्षाभिमुख कोण, ठीक है भाई, शीर्षाभिमुख कोण हो गया। और इस शीर्षाभिमुख कोण के कारण से हम क्या लिख पाएंगे, तो भाई एओडी तो 50 डिग्री का, यानी सीओबी भी 50 डिग्री का हो जाएगा। भाई हमने इसको लिख दिया सीओबी, ये भी 50 डिग्री का हो गया। चलो बहुत बढ़िया। अब यहाँ पर आते हैं त्रिभुज के तीनों कोणों का योग, यानी त्रिभुज की बात करते हैं सीओबी त्रिभुज की। तो यहाँ पर मैंने लिखा त्रिभुज सीओबी में, तो यहाँ पर हम देखेंगे कोण सी प्लस कोण बी प्लस में बी सी बी और उसका सीओबी, इन तीनों कोणों का योग कितना होगा, तो भाई 180 डिग्री होगा। चलो ठीक है, और इसका रीजन क्या होगा, तो रीजन वही होगा जो यहां पर है भाई, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग, त्रिभुज के भाई तीनों कोणों का योग, ठीक है भाई, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 होगा, ये हमने लिख दिया। अब यहां पर हम मान देखते हैं, सी का मान कितना है 40 और सीओबी का मान कितना है 50 और बी हमें ज्ञात करना था, तो हमने यहां पर लिखा क्या, तो यहां पर हम लिखते हैं भाई, हाँ जी, यहां पर हम लिखते हैं भाई सी का मान लिखा हमने 40, तो हमने लिखा यहां पर 40 में, ठीक है, प्लस में बी है और प्लस में प्लस में क्या है हमारे पास, तो सी ओ बी, सी ओ बी कितना है 50, तो इस 50 को लिखते हैं, तो हमने यहाँ पर लिखा 50 और बराबर में कितना आएगा भाई 180 डिग्री। भाई तीनों कोणों का योग 180 है, बी यहाँ से ज्ञात करेंगे तो 180 माइनस में 5 4 9 90 को घटाया जाएगा, और घटाया तो कितना आ रहा है, तो 90 डिग्री आ गया यहाँ पे, यानी कोण बी जो आ गया वो 90 डिग्री आ गया। ओके, तो यहां पर हम कह सकते हैं ये कोण बी जो है वो 90 डिग्री का आ गया और हमें कोण बी ही ज्ञात करना था, जिसका नाम है ओ बी सी, यही ज्ञात करना था। तो इसी को मैं लिख देता हूं भाई, बी की जगह हम पूरा नाम लिख देते हैं जैसा क्वेश्चन में दिया था। भाई कोण ओ बी सी जो है ये आ गया है 90 डिग्री, तो ये चीज लिख देंगे तब ये आ गया 90 डिग्री, डन। तो ये क्वेश्चन यहां पर समाप्त होता है। जैसा कि आपने देखा कि ये 90 यहां पर आ चुका है और यहां की बात करें तो ये 90 आ चुका है। और स्टार्टिंग में हम क्या देख रहे थे, तो स्टार्टिंग में ये देख रहे थे भाई, हम कह रहे थे भाई ये 80 80 के बराबर इसके बराबर जाएगा, तो वहां का आंसर गलत हो जाता। क्यों जाता, क्योंकि ये 80 तो नहीं आ रहा है, ये तो 90 आ रहा है, इसका मतलब आंसर गलत होता। चलो भाई ठीक है, फिलहाल हमने कोई गलती नहीं की और सब कुछ बिल्कुल करेक्ट फॉर्म में किया है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो और इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और ये थोड़ा सा कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन था, ये यहाँ पर समाप्त होता है और इसी के साथ हमारा आज का सेशन समाप्त होता है। आज हमने कुछ most important question जो कि हमारे आ, कक्षा दसवीं का सॉरी नौवीं के त्रिभुज चैप्टर से लिया गया है, तो उसके कुछ part 1 के क्वेश्चन थे, 12 क्वेश्चन जो हम लेके आए थे वो यहाँ पर हमने समाप्त किए। ओके, इसके बाद हम इसके सेकंड पार्ट में आएंगे और उसमें देखेंगे भाई उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट वाले क्वेश्चन कौन से होने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि हमें इस पूरे चैप्टर को खत्म करना है। अभी हमने इसके पहले प्रश्नावली को खत्म किया है, उसके आधार पर क्वेश्चन को कंप्लीट किया है।
उसके बाद हम देखते हैं भाई और कौन-कौन से बेहतरीन क्वेश्चन होंगे, तो साथ में बने रहना और अगले लेक्चर में जरूर साथ में बने रहना, क्योंकि हम इस चैप्टर को पूरा कंप्लीट करने वाले हैं। ओके, तो हम जानते हैं अब मैग्नेट ब्रेन के बारे में। तो मैग्नेट ब्रेन एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको प्रोवाइड करता है केजी से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के सभी विषयों के कंप्लीट वीडियो कोर्स, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और ऐसा नहीं कि भाई एक चैप्टर या दो चैप्टर आपको फ्री करवाया जाए, यहाँ पर पूरा कंप्लीट कोर्स फ्री मिलने वाला है। ओके, और अब आप लोगों की सुविधाओं के लिए मैग्नेट ब्रेन ने लॉन्च किया है मैग्नेट ब्रेन की वेबसाइट, जो कि है W W W dot magnet brains dot com. और भाई इस वेबसाइट में क्या है और आपकी सुविधाओं के लिए क्या है, तो यहाँ पर आपको पूरा कंप्लीट कोर्स अब बिल्कुल अरेंज फॉर्म में, बिल्कुल सिस्टमेटिक तरीके से मिलने वाला है। और वो कैसे, तो यहाँ देखिए, यहाँ आप देखते हैं भाई English medium, Hindi medium, NTSC, olympiad, और उसके बाद देखेंगे भाई अलग अलग सेक्शंस और भी अवेलेबल, अवेलेबल है, spoken English, I T JEE, NEET, UPSC, यानी डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कोर्सेज यहाँ पर अवेलेबल है। और ये भी पूरा कंप्लीट कोर्स बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाला है। तो आप अपने फ्रेंड सर्कल में या फिर कोई भी जान पहचान में जो इनमें से कोई भी कोर्सेज स्टडी करना चाहते हैं, उनको ये चीज़ें सजेस्ट कर सकते हो कि वो यहाँ आकर इन पूरे कोर्सेज को स्टडी कर सकते हैं। और इसको पढ़ना कैसे है तो इसके बारे में बताऊं तो जैसे कि आप लोग हो हिंदी मीडियम में तो आप हिंदी पर क्लिक करोगे, ठीक है। आप हो कक्षा दस नौवीं में तो नौवीं पर क्लिक करोगे, और नौवीं पर क्लिक करते देखोगे कक्षा नौवीं के सभी टीचर्स आपके सामने विजुअल हो जाएंगे। डन, चलो भाई ठीक है। अब इसके बाद इसमें क्या करना है, तो इसके बाद अब आपको किसी भी विषय में कोई भी दिक्कत होती है तो उस विषय के टीचर के नीचे वॉच नाउ लिखा है, वॉच नाउ पे क्लिक कीजिए और पूरा कंप्लीट कोर्स आपके सामने। और वो कैसे, तो यहां मैं आपको बताऊं, जैसे कि मैं यहां पर दिख रहा हूं, यानी कि अगर आपको गणित विषय का पूरा कंप्लीट कोर्स देखना है तो मेरे सामने यहाँ वॉच नाउ पे क्लिक कीजिए और क्लिक करते ही आप देखोगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा, जिसमें आप देख सकते हो कि भाई नीचे पाठ्यक्रम परिचय, संख्या पद्धति, और नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो और भी बहुत से चैप्टर्स यहाँ पर आपको विजुअल हो जाएंगे। ओके, अब इन चैप्टर्स में है क्या, यहाँ पे क्या करा जाए, तो जैसे ही आप चैप्टर्स पर क्लिक करोगे कि वीडियो की पूरी लिस्ट खुल जाएगी और वीडियो की लिस्ट में क्या मिलने वाला है, तो वहां आपको सबसे पहले मिलेगा पूरे चैप्टर का एक फुल कॉन्सेप्ट वीडियो। यानी एक कॉन्सेप्ट वीडियो में ऐसा होगा कि पूरे चैप्टर के सारे रूल रेगुलेशन जो भी है बिल्कुल बेहतरीन तरीके से आपको समझाए गए हैं। यानी जिसने वो पूरा कॉन्सेप्ट वीडियो समझ लिया, यानी उसके लिए वो चैप्टर बिल्कुल आसान हो जाएगा। ओके, उसके बाद आपकी प्रैक्टिस के लिए पूरे एनसीईआरटी का सॉल्यूशन करवाया हुआ है, जिसके अंदर उसके उदाहरण, उसकी प्रश्नावली, अगर परिमेय है तो परिमेय को भी सिद्ध करवाया गया है, तो ये तो बहुत अच्छी बात है। उसके बाद क्या है, तो उसके बाद आपको मिलता है पूरे चैप्टर का एक वन शॉट रिवीजन, यानी एक वीडियो में पूरे चैप्टर को फुल्ली रिवाइज करवाया गया है, जिसके अंदर उसके कॉन्सेप्ट और कुछ most important question करवाए गए हैं। तो ये भी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए तो बहुत ही अच्छा है, क्योंकि आप ही जानते हो, आप ही को, आप ही की डिमांड होती है कि भाई एग्जाम टाइम में कोई एक ऐसी वीडियो मिल जाए जिससे पूरे उस चैप्टर का पूरा फुल्ली रिवाइज हो जाए, तो भाई ये वीडियो बिल्कुल आपके लिए। ओके, उसके बाद आपको मिलता है एमसीक्यूज की सीरीज, उसके बाद मिलते हैं most important question, यानी उसके बाद और भी बहुत कुछ मिलने वाले हैं। तो भाई आप साथ में बने रहिए, मजा आने वाला है। और अब आपको कहीं बाहर जाने की कोई जरूरत नहीं, कोई भी वीडियो कोर्स परचेज करने की जरूरत नहीं है, हर चीज बिल्कुल बेस्ट क्वालिटी में यहाँ पर आपको प्रोवाइड करवाई जा रही है। तो भाई आप इसका फायदा उठाइए। आपको करना बस ये है, यहाँ पर चैप्टर पर क्लिक करिए और चैप्टर में वीडियो की लिस्ट जो आएगी, वीडियो पर क्लिक कीजिए, जो भी वीडियो आपको देखनी है, और उसके बाद इस तरह से वीडियो प्ले हो जाएगी और आप इसका फायदा उठा पाओगे।
भाई ये तो बहुत अच्छी बात है। और उसके बाद क्या है भाई, उसके बाद मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ मैग्नेट ब्रेन के हिंदी मीडियम के चैनल ने सातवीं कक्षा से बारहवीं कक्षा के सभी विषयों के कंप्लीट वीडियो कोर्स यहाँ पर अवेलेबल करवा रखे हैं। तो ये चीज़ें आप अपने फ्रेंड सर्कल में, रिलेटिव में या फिर कोई भी जान पहचान में है जो इन कक्षाओं में पढ़ते हैं उनको ये चीज़ें सजेस्ट कीजिए, जिससे भाई उनको भी इसका फायदा मिल पाए। ओके, तो इसके बाद फाइनली मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो उसको लाइक कीजिए, न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिए और शेयर तो आप करते रहिए। Okay bye, thank you.